तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज का एक और नया बेहतरीन सेशन जिसमें हम बात करेंगे Gk के उन क्वेश्चनों की जो आपके हर एक एग्जाम के लिए जरूरी है। चाहे फ्रेंड्स आप किसी भी सेंटर या स्टेट के एग्जाम की तैयारी क्यों ना करते हो, आपको बेटा इसका फायदा हर जगह पर मिलने वाला है। प्रतिदिन आप लोग बेटा टाइम पर क्लास में पहुंचे ताकि आप क्लास का भरपूर फायदा उठा सकें। प्रतिदिन शाम को सात बजकर तीस मिनट पर होती है आपकी बेटा Gk की क्लास, सुबह साढ़े छह बजे होती है आपकी Gk की क्लास और दोपहर में दो बजे रहेगी आपकी बेटा Gk की क्लास। कोई भी बच्चा क्लास को मिस ना करें। इसके साथ ही आपके बेटा यहाँ पर है शाम को साढ़े नौ बजे रहेगी रीजनिंग की क्लास और सुबह आपकी रीजनिंग की क्लास रहेगी ग्यारह बजे। सभी बच्चे टाइम पर क्लास में पहुंच जाएंगे। इसके साथ ही आपके बेटा प्रतिदिन शाम को पांच बजे रहेगी हिंदी की क्लास, सभी बच्चे पांच बजे हिंदी की क्लास के लिए तैयार रहेंगे। और यहाँ पर friends YSP live class search करके आप क्लास में आ जाएंगे, ठीक है ना। YSP live class search करें, क्लास के अंदर आ जाएंगे। आपका फ्रेंड्स व्हाट्सएप नंबर रहेगा nine five one eight one five one four one four मेरा व्हाट्सएप नंबर है, जिस पर आप बेटा अपना नंबर लिखकर भेज देंगे। इसके साथ ही अगली जो बात आती है कि YSP live class ही बेटा अपनी एप्लीकेशन का नाम है, जिसके माध्यम से आप लोगों को बेटा फ्री पीडीएफ, इसके साथ ही फ्री हिंदी के mock test, free test series, इसके साथ ही आप लोगों का फ्रेंड्स यहाँ पर अब तक के Gk, रीजनिंग और साथ ही हिंदी के जितने भी आपके सेशंस हुए हैं उनका सभी का रिकॉर्डेड सेशन भी आपको बेटा यहाँ पर एप्लीकेशन के माध्यम से मिल जाएगा। तो फटाफट से एप्लीकेशन को डाउनलोड करेंगे प्ले स्टोर से, YSP live class आपके एप्लीकेशन का नाम है। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं यहाँ पर फ्रेंड्स आज की सीरीज को। तो सभी बच्चे फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि बेटा आपके पास सभी क्लासेस का नोटिफिकेशन पहुंच जाए। यदि आप लोगों को लगता है कि भाई हमारा मैथ अच्छा है, हम यहाँ पर एक्सपीरियंस अच्छा लिए हुए हैं और हम मैथ पढ़ा सकते हैं, तो आपको व्हाट्सअप नंबर मैंने दे दिया nine five one eight one five one four one four. इस पर आप अपना यहाँ पर जो डेमो है टीचिंग का वो भेज देंगे, ठीक है ना। अपना डेमो बनाइए पाँच दस मिनट का और उसके बाद में उसको इस नंबर पर भेज दीजिए, चेक करके हम आपसे कांटेक्ट कर लेंगे, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। अधिकांश मौसम घटनाएं किस यहाँ पर है मंडल में घटित होती हैं? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। अधिकांश मौसम की घटनाएं, कभी बारिश आ जाती है, एकदम से बादल छा जाते हैं, बारिश यहाँ पर एकदम से गर्मी हो जाती है, ठंड हो जाती है, तो लगातार मौसम के अंदर जो बदलाव होते हैं, अधिकांश जो यहाँ पर फ्रेंड्स मौसम घटनाएं हैं वो किस मंडल में होती हैं? तो सभी बच्चे याद रखेगा ऑप्शन नंबर क्या, क्षोभ मंडल में। किस में होती हैं? ऑप्शन नंबर चार क्षोभ मंडल में आपके बेटा अधिकांश मौसम की घटनाएं उत्पन्न होती हैं। ऑप्शन नंबर चार राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा, आपसे क्या पूछा गया है कि रेलवे पहिया और धुरी का निर्माण कहां करता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। हमारा जो रेलवे है, रेलवे बेटा जो व्हील है किसके, रेलगाड़ी के, उसके साथ ही उसकी जो धुरी है, जैसे ये तो आपका पहिया हो गया और उसके अंदर जो धुरी लगी होती है, इनका निर्माण है बेटा कहां पर किया जाता है, इसका निर्माण कहां पर होता है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो सभी बच्चे याद रखिएगा बेंगलुरु करेक्ट आंसर हो जाएगा। बेंगलुरु है जहां पर फ्रेंड्स है रेलवे पहिया और धुरी का निर्माण किया जाता है। ऑप्शन नंबर तीन राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा बेटा, आपसे क्या पूछा गया है कि तुगलक वंश का अंतिम शासक कौन था? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। शाबाश मेरे शेरों, ध्यान से क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा, क्या होगा इसका राइट आंसर आपका फ्रेंड्स यहाँ पर क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि तुगलक वंश का अंतिम शासक कौन था? तो पहला क्वेश्चन यहाँ पर बनता है कि तुगलक वंश का संस्थापक कौन था? तो तुगलक वंश का संस्थापक था गयासुद्दीन तुगलक, ठीक है ना? गयासुद्दीन तुगलक है जिसके द्वारा क्या की गई थी बेटा? तुगलक वंश की स्थापना की गई थी। और इसके जब अंतिम यहाँ पर नवाब की बात आती है, अंतिम में जो यहाँ पर शासक की बात आती है, तो आपका बेटा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, नसरुद्दीन मोहम्मद शाह। कौन हो जाएगा? नसरुद्दीन मोहम्मद शाह है जो यहाँ पर बेटा तुगलक वंश के अंतिम शासक थे। ऑप्शन नंबर आपका फ्रेंड्स एक करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कहाँ हुई थी? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कहाँ हुई थी? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। सभी बच्चे ध्यान से क्वेश्चन का आंसर करें, क्या होगा इसका राइट आंसर? बहुत ही बेहतरीन जबरदस्त क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, बहुत अच्छी आपकी तैयारी है। आपसे बेटा क्या पूछा गया है? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस यानी आईएनसी की स्थापना कहां पर हुई थी? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो सभी बच्चे याद रखिएगा, भारतीय राष्ट्रीय क्या हो गया भाई आपका फ्रेंड्स, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कहां पर हुई थी? तो सभी बच्चे याद रखिएगा मुंबई के अंदर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी। कब? अठारह में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? अठारह में हुई थी। और आपका फ्रेंड्स इसकी स्थापना किसने की थी? एओ ह्यूम ने। किसने की थी? एओ ह्यूम के द्वारा क्या की गई थी बेटा? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की गई थी। सभी बच्चे याद रखिएगा ऑप्शन नंबर चार मुंबई करेक्ट आंसर हो जाएगा, कोई भी बच्चा भूलेगा नहीं। चाय का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जी हाँ दोस्तों, क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा, बड़ा ही गजब का बेहतरीन क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। सभी बच्चे ध्यान से क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा। आपसे बेटा क्या पूछा गया है कि चाय का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। सभी बच्चे गौर से क्वेश्चन का आंसर करेंगे, क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। और जो बच्चे आज सेशन में पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, चाय का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य आपका फ्रेंड्स असम हो जाएगा। क्या हो जाएगा? असम करेक्ट आंसर हो जाएगा। मानस राष्ट्रीय उद्यान कहां पर स्थित है? आपका फ्रेंड्स असम में, ठीक है ना। मानस राष्ट्रीय उद्यान है वो भी कहां पर स्थित है? आपका फ्रेंड्स असम में स्थित है। इस बात को भी याद रखिएगा। आपका फ्रेंड्स असम है जहां पर क्या की जाती है? सबसे ज्यादा चाय की खेती की जाती है। और आपका फ्रेंड्स चाय के लिए की खेती के लिए कौन सी मिट्टी उपयुक्त है? लेटराइट मिट्टी, ठीक है ना। लेटराइट मिट्टी है जो चाय की खेती के लिए उपयुक्त है, जिसको हम चेरोनिज्म के नाम से भी जानते हैं। किसके नाम से भी जानते हैं? चेरोनिज्म के नाम से भी जानते हैं। इस बात को भी याद रखिएगा। आपका फ्रेंड्स पश्चिम बंगाल के अंदर भी क्या किया जाता है? चाय का उत्पादन किया जाता है। और दार्जिलिंग को बेटा यहाँ पर जीआई टैग के रूप में भी इस्तेमाल किया गया है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक असम, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा, आपसे पूछा गया है कि लाल फूल को हरे शीशे में, आपका बेटा जब रेड कलर का फूल है उस रेड कलर के फूल को हम हरे शीशे में देखने पर किस रंग का दिखाई देता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यस बेटा, एक क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा।
देखिए यस बेटा, क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा कि लाल फूल को हरे शीशे में देखने पर किस रंग का दिखाई देगा, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जब लाल फूल को हरे शीशे में हम देखेंगे तो हमें काले रंग का दिखाई देगा। आपका फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर एक काला क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। लाल फूल को हरे शीशे में देखने पर वो किस रंग का दिखाई देगा, काले रंग का दिखाई देगा। ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद में जो बेटा कलर ब्लाइंडेड पर्सन होगा, क्या होगा, कलर ब्लाइंडनेस से जो बंदा पीड़ित होगा उसको यहाँ पर बेटा ब्लाइंडनेस से जो बंदा पीड़ित है उसको लाल रंग कैसा दिखाई देगा, हरा, ठीक है ना, उसे लाल रंग कैसा दिखाई देगा, हरा, और हरा रंग कैसा दिखाई देगा, लाल। इस बात को भी याद रखिएगा। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक काला। नेक्स्ट बेटे आपसे पूछा गया राज्यसभा का अध्यक्ष कौन होता है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। राज्यसभा का अध्यक्ष कौन होता है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो सभी बच्चे ध्यान से क्वेश्चन का आंसर करें, क्या होगा इसका राइट आंसर। आपका फ्रेंड्स राज्यसभा का अध्यक्ष होता है उपराष्ट्रपति, ठीक है ना। राज्यसभा का जो अध्यक्ष होता है उपराष्ट्रपति होता है, सभी बच्चे याद रखिएगा। यहाँ पर राज्यसभा के बारे में बेटा किस अनुच्छेद में वर्णन है, अनुच्छेद नंबर 80 में, ठीक है ना। अनुच्छेद नंबर 80 किससे रिलेट करता है, राज्यसभा से रिलेट करता है, सभी बच्चे याद रखिएगा। ये आपका फ्रेंड्स कौन सा सदन है, उच्च सदन। ये कौन सा सदन है, उच्च सदन है। इसके बाद में इसके अंदर सदस्यों की संख्या कितनी होती है, 250, जिसमें से 238 सदस्य होते हैं राज्य और केंद्र शासित प्रदेश से, ठीक है ना। राज्य व केंद्र शासित प्रदेश से कितने होते हैं बेटा, यहाँ पर 238 सदस्य होते हैं। 12 सदस्य आपसे बेटा कहाँ से लिए जाते हैं, राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत। 12 सदस्य हैं जो राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत किए जाते हैं, सभी बच्चे याद रखिएगा। इसका कार्यकाल कितने वर्ष का होता है, तो कार्यकाल की जब बात आती है तो छह वर्ष। छह वर्ष क्या होता है, इसका कार्यकाल होता है। और इसमें से एक तिहाई सदस्य बेटा दो साल के बाद में क्या हो जाते हैं, दो वर्ष के बाद में सेवानिवृत्त हो जाते हैं, इस बात को भी याद रखिएगा। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, उपराष्ट्रपति राज्यसभा का अध्यक्ष होता है, सभी बच्चे याद रखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया पंचायती राज का सबसे छोटा अंग क्या है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। पंचायती राज का सबसे छोटा अंग किसे माना जाता है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो सभी बच्चे याद रखिएगा पंचायत राज राज्य का सबसे छोटा अंग होती है ग्राम पंचायत, ठीक है ना। पंचायती राज का सबसे छोटा अंग कौन सी होती है, ग्राम पंचायत होती है, सभी बच्चे याद रखिएगा। सबसे पहले राजस्थान के नागौर जिले में क्या की गई थी बेटा, पंचायत सबसे पहले कहां पर लागू हुई थी, तो पंचायत सबसे पहले लागू हुई थी राजस्थान के नागौर जिले में, ठीक है ना। राजस्थान के नागौर जिले में क्या हुई थी, सबसे पहले पंचायती राज को एस्टेब्लिश किया गया था। आपका फ्रेंड्स उन्नीस सौ उनसठ में, सभी बच्चे याद रखिएगा। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक।
नेक्स्ट आपसे पूछा है इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसकी इकाई है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जी हाँ दोस्तों, क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा कि इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसकी इकाई है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो यहाँ पर सभी बच्चे याद रखेंगे कि इलेक्ट्रॉन वोल्ट के अंदर किसको नापा जाता है, ऑप्शन नंबर एक विद्युत ऊर्जा को, ठीक है ना। आपकी फ्रेंड्स इलेक्ट्रिक एनर्जी को हम किसमें नापते हैं, तो इलेक्ट्रिक एनर्जी को नापा जाता है आपका फ्रेंड्स इलेक्ट्रॉन वोल्ट के अंदर। इलेक्ट्रिक एनर्जी को हम किसमें नापते हैं, तो आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, यहाँ पर फ्रेंड्स इलेक्ट्रिक विद्युत ऊर्जा करेक्ट आंसर हो जाएगा, जिसको हम किसमें नापते हैं, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में नापते हैं। अगले क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा कि संतरा की खेती कहां पर सबसे अधिक होती है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। संतरा की खेती कहां पर सबसे अधिक होती है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। सभी बच्चे ध्यान से क्वेश्चन का आंसर करें। जो भी बच्चे हमारे सेशन में आज पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। इसके साथ ही सभी बच्चे याद रखेंगे प्रतिदिन शाम को साढ़े सात बजे रहेगी आपके बेटा Gk की क्लास। इसके साथ ही आपके बेटा सुबह साढ़े छह बजे रहेगी Gk की क्लास और दोपहर में दो बजे सभी बच्चे Gk की क्लास के लिए तैयार रहेंगे। कोई भी बच्चा क्लास को मिस ना करे, वक्त पर क्लास में पहुंच जाए। आपका फ्रेंड संतरे की खेती सबसे ज्यादा की जाती है नागपुर में। कहां पर की जाती है? नागपुर के अंदर सबसे ज्यादा संतरे की खेती की जाती है। सभी बच्चे याद रखिएगा। खट्टे फलों का अनुसंधान संस्थान, खट्टे फलों का अनुसंधान संस्थान भी कहां पर स्थित है? तो आपका फ्रेंड्स ये भी अनु-, नागपुर में स्थित है, इस बात को भी याद रखिएगा। आपका फ्रेंड्स नासिक से क्या है? गोदावरी नदी का उद्गम स्थल, ठीक है ना। गोदावरी नदी का उद्गम स्थल कहां पर है? तो आपका फ्रेंड्स नासिक के अंदर स्थित है। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। ब्लैक पगोडा का मंदिर किस राज्य में स्थित है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। ब्लैक पगोडा का मंदिर किस राज्य में स्थित है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। सभी बच्चे ध्यान से क्वेश्चन का आंसर करें, क्या होगा इसका राइट आंसर? तो आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, यहाँ पर बेटा आपका चार उड़ीसा। उड़ीसा के अंदर क्या है? ब्लैक पगोडा मंदिर स्थित है। आप सभी बच्चे याद रखिएगा। उड़ीसा की पूर्व राजधानी की जब बात की जाती है तो उड़ीसा की पूर्व राजधानी कौन सी है? आपके बेटा कटक, ठीक है ना। कटक क्या है? उड़ीसा की पूर्व राजधानी। वर्तमान राजधानी की जब बात होती है आपके फ्रेंड से, जब यहाँ पर वर्तमान राजधानी पूछी जाए तो वर्तमान राजधानी कौन सी है? आपके बेटा भुवनेश्वर, ठीक है ना। ये क्वेश्चन आपसे कई बार पूछा जाता है कि उड़ीसा की पूर्व राजधानी क्या है, तो उड़ीसा की पूर्व राजधानी है कटक और वर्तमान राजधानी क्या है? भुवनेश्वर। सभी बच्चे याद रखिएगा। आपका फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर चार करेक्ट आंसर हो जाएगा, कोई भी बच्चा भूलेगा नहीं। इसके बाद में आपका फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि 1951 में, ध्यान दीजिएगा बेटा आपसे क्या पूछा गया है। आपका क्वेश्चन है कि उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में आयोजित प्रथम एशियाई खेल में कितने देशों ने भाग लिया था? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। उन्नीस सौ इक्यावन के अंदर जो पहला एशियाई खेल हुआ था उसके अंदर आपका फ्रेंड्स कितने देशों ने भाग लिया था, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो पहला जो एशियाई खेल हुआ था उसके अंदर बेटा टोटल 11 देशों ने भाग लिए थे। सभी बच्चे याद रखिएगा कि प्रथम एशियाई खेल में कितने देशों ने भाग लिया, 11 देशों ने भाग लिया। इसके साथ ही आपका फ्रेंड्स दूसरा क्वेश्चन क्या बना कि यहाँ पर फ्रेंड्स ये कहां पर आयोजित हुआ, तो भारत में। और भारत में कहां पर आयोजित हुआ था, नई दिल्ली में, ठीक है ना। भारत में कहां पर आयोजित हुआ था, नई दिल्ली में आयोजित हुआ था। आप बेटा याद रखिएगा 1951 के अंदर ही क्या हुआ था बेटा, भारत में आपका प्रथम, यहाँ पर क्या, प्रथम पंचवर्षीय योजना भी लागू हुई है ना। प्रथम जो पंचवर्षीय योजना है वो आपकी बेटा कब लागू हुई थी, प्रथम पंचवर्षीय योजना आपकी 1951 के अंदर लागू हुई थी, ठीक है। और आपका फ्रेंड्स वित्त आयोग भी कब बनाया गया था, वित्त आयोग भी 1951 के अंदर बनाया गया। और जिसके अध्यक्ष कौन थे, केसी नियोगी, ठीक है ना। जिसके अध्यक्ष कौन बने थे बेटा, केसी नियोगी बने थे। इस बात को भी याद रखिएगा। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, 11 देश हैं जो 1951 में एश, प्रथम एशियाई खेल में शामिल हुए थे। गोवा को किस वर्ष राज्य का दर्जा दिया गया, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जी हाँ दोस्तों, क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा, बहुत ही बेहतरीन गजब का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, सभी बच्चे ध्यान से कीजिएगा। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर क्या पूछा गया है कि गोवा को किस वर्ष राज्य का दर्जा मिला, तो सभी बच्चे जानते हैं कि गोवा को राज्य का दर्जा कब दिया गया था। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर एटीन, यहाँ पर क्या 1987 में, ठीक है ना, 30 मई उन्नीस सौ सतासी को क्या मिला था, यहाँ पर गोवा को राज्य का दर्जा मिला था, है ना। और आपका फ्रेंड्स जो 1961 तुम बताने लग रहे हो, 1961 के अंदर तो बेटा गोवा आजाद हुआ था, ठीक है ना। गोवा आजाद कब हुआ, जब आपसे पूछा जाए कि गोवा को पुर्तगालियों ने यहाँ पर कब छोड़ा या आजाद कब हुआ, तो गोवा आजाद हुआ था 1961 के अंदर। और जब तुमसे ये पूछा जाता है कि यहाँ पर फ्रेंड्स गोवा को राज्य का दर्जा कब मिला, तो वो मिला था 30 मई 1987 को। इसके अंदर पजल मत हुआ करो क्योंकि ये क्वेश्चन आप लोगों को लटका के छोड़ेगा, ठीक है ना। 1961 में पुर्तगाली गोवा को छोड़कर गए और 1987 में पुर्तगाल यहाँ पर गोवा को एक राज्य का दर्जा दिया गया। बात समझ में आ गई, ऑप्शन नंबर 2 राइट आंसर हो जाएगा। नगर निगम के सर्वोच्च अधिकारी को क्या कहा जाता है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। नगर निगम का जो सर्वोच्च अधिकारी होता है उसे हम किसके नाम से जानते हैं, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। ये आपके साथ नहीं है, ये क्वेश्चन जब भी पूछा जाता है तो ये मान के चलिए कि यहाँ पर 95% बच्चे हैं जो इसके अंदर गलत करते हैं, ठीक है ना। आपका ये वाला क्वेश्चन हो गया कि गोवा कब आजाद हुआ, इसके साथ ही गोवा को राज्य का दर्जा कब मिला। इसके बाद में आपका फ्रेंड्स यहाँ पर यहाँ पर क्या भाषा के आधार पर है या फिर आंध्र प्रदेश को यहाँ पर क्या भाषा के आधार पर कब गठित किया गया। तो ये नॉर्मल क्वेश्चन है जो हर बच्चा गलत करता है, लेकिन बेटा हम लोगों को इसके अंदर ध्यान देने की आवश्यकता है कि इन क्वेश्चनों को हम सही कैसे करें, क्योंकि यहाँ पर ये छोटी सी गलती हम लोगों को क्या है एक नंबर से यहाँ पर क्या करवा सकती है, जो हमारे दो नंबर उनको कटवा सकती है, हमारे सिलेक्शन को रुकवा सकती है, ठीक है ना। तो आपका फ्रेंड्स यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक महापौर।
नगर निगम का सर्वोच्च अधिकारी कौन होता है? महापौर होता है। ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा। प्रथम लोकसभा चुनाव में कितने राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता दी गई थी? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। पहला जो लोकसभा का चुनाव हुआ था उसके अंदर बेटा कितने ऐसे राजनीतिक दल थे जिन्हें राष्ट्रीय दल का यहाँ पर मान्यता दी गई थी? तो सभी बच्चे याद रखिएगा ऑप्शन नंबर दो चौदह दल, ठीक है ना। फोर्टीन ऐसे दल थे राजनीतिक दल जिनको राष्ट्रीय दल की मान्यता दी गई थी। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, सभी बच्चे याद रखिएगा। नेक्स्ट आपसे पूछा गया बेटा किसी मुगल सम्राट को राष्ट्रीय सम्राट कहा जाता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। कौन सा मुगल सम्राट है जिसे राष्ट्रीय सम्राट कहा जाता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। वेरी गुड बेटे, ध्यान से क्वेश्चन का आंसर करें, क्या होगा इसका राइट आंसर। तो आपका बेटा जिन प्यारे साथियों ने लाइक काउंट को लाइक कर दिया उनका भाई बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। शाम को पांच बजे सभी बच्चे हिंदी की क्लास के लिए तैयार रहेंगे। शाम को साढ़े सात बजे सभी बच्चे यहाँ पर लूसेंट जीके की क्लास के लिए तैयार रहेंगे। साढ़े नौ बजे रहेगी आपकी रीजनिंग की क्लास, तो कोई भी बच्चा क्लास को मिस ना करे, वक्त पर क्लास में पहुंच जाए। और यहाँ पर फ्रेंड्स अकबर को क्या कहा जाता है? यहाँ पर मुगल सम्राट जिसको राष्ट्रीय सम्राट के नाम से जाना जाता है। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, सभी बच्चे याद रखिएगा। दंडकारण्य योजना, यस बेटे ध्यान से क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा कि दंडकारण्य योजना किस राज्य में स्थित है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जी हाँ दोस्तों, क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा कि दंडकारण्य योजना है वो किस राज्य में स्थित है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। ये तो हम पढ़े थे। दंडकारण्य योजना किस राज्य में स्थित है, आपकी फ्रेंड्स छत्तीसगढ़ राज्य के अंदर क्या है, दंडकारण्य योजना स्थित है। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन छत्तीसगढ़। सभी बच्चे याद रखेंगे दंडकारण्य योजना कहां पर है, छत्तीसगढ़ के अंदर स्थित है, सभी बच्चे याद रखिएगा। आपका फ्रेंड्स यहां पर ये क्वेश्चन पीछे से लेके आना पड़ेगा एक बार। प्रथम ऐतिहासिक सम्राट किसे माना जाता है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर बेटा देखिएगा कि प्रथम ऐतिहासिक सम्राट किसे माना जाता है। ये क्वेश्चन आपका कि प्रथम ऐतिहासिक सम्राट किसे माना जाता है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यस बेटे ध्यान से क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा कि पहला ऐतिहासिक सम्राट किसे माना जाता है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो पहला ऐतिहासिक सम्राट माना जाता है आपका फ्रेंड्स चंद्रगुप्त मौर्य को, ठीक है ना। चंद्रगुप्त मौर्य जिसे पहला ऐतिहासिक सम्राट माना जाता है, आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। आंखों में नींद बहुत है पर सोना नहीं। अरे आंखों में नींद बहुत है पर सोना नहीं, क्योंकि यही समय है कुछ करने का मेरे दोस्त, इसे खोना नहीं, ठीक है ना। आपके पास जो समय है वही समय आपका बेटा यहाँ पर सबसे क्या है, गोल्डन टाइम है। लेकिन इसको यदि तुम लोग यहाँ पर नींद को के चक्कर में बर्बाद कर दोगे तो बेटा ये समय आपके पास कभी भी लौट कर नहीं आने वाला, ठीक है ना। आपका अगला क्वेश्चन देखिएगा, कुका आंदोलन कहाँ हुआ था, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है।
वेरी गुड बेटे, ध्यान से क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा, क्या होगा इसका राइट आंसर कि कुक्का आंदोलन है कहां पर हुआ था, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो यहां पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, पंजाब में। कहां पर हुआ था बेटा कुक्का आंदोलन, कहां पर हुआ था? पंजाब में हुआ था। ऑप्शन नंबर दो पंजाब का राइट आंसर हो जाएगा आपका। बेटा चंपारण आंदोलन है आपका दूसरा कौन सा है? चंपारण आंदोलन, ये कहां पर हुआ था? बिहार के अंदर हुआ था, ठीक है ना। चंपारण, यहाँ पर चंपारण आंदोलन है वो कहां पर हुआ था? बिहार के अंदर हुआ था। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। मनुष्य को ध्वनि कंपन की अनुभूति किस आवृत्ति से किस आवृत्ति में होती है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यानी कि मनुष्य है वो किस हर्ट्ज से लेकर किस हर्ट्ज तक के बीच की ध्वनि को सुन सकता है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। मनुष्य को किस हर्ट्ज से लेकर किस हर्ट्ज तक की ध्वनि सुनाई देती है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो सभी बच्चे जानते हैं मनुष्य 20 हर्ट्ज से लेकर 20,000 हर्ट्ज तक के बीच की तो ध्वनि को सुन सकता है, ना तो इससे कम की सुन सकता ना इससे ज्यादा की सुन सकता। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। नेक्स्ट बेटे आपसे पूछा गया है प्रतिध्वनि उत्पन्न होती है, प्रतिध्वनि उत्पन्न होती है। जैसे बेटा आपके एक खुले कमरे में, मतलब एक बंद कमरा है, छोटा कमरा है, लेकिन वो कमरा क्या है? खाली है। कमरा क्या है? बिल्कुल खाली है, ओपन स्पेस, यहाँ पर क्या है उसके अंदर कहीं भी कोई चीज नहीं रखी है। जब आप उस कमरे में बोलते हैं, आवाज करते हैं, तो वो ऐसे महसूस होती है कि वो आवाज वापस से रिफ्लेक्ट होने लग रही है, और वापस से जो रिफ्लेक्ट होती है उसको हम क्या कहते हैं? प्रतिध्वनि कहते हैं। अब प्रतिध्वनि जो उत्पन्न होती है, मतलब कि वो आवाज दोबारा से जो हमें सुनाई देती है वो किस कारण से सुनाई देती है, तो सभी बच्चे याद रखिएगा ऑप्शन नंबर एक, यहाँ पर ध्वनि के परावर्तन के कारण। क्या होने के कारण? ध्वनि का जब वापस से रिफ्लेक्ट होती है, परावर्तन होती है, और जिसके कारण हमें प्रतिध्वनि सुनाई देती है। आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। बांग्लादेश की संसद को क्या कहा जाता है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जी हाँ दोस्तों, क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा, बहुत ही बेहतरीन जबरदस्त क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, बहुत अच्छी आपकी तैयारी है। सभी बच्चे ध्यान से क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा, क्या होगा इसका राइट आंसर। आपसे बेटा पूछा गया बांग्लादेश की संसद को क्या कहा जाता है, तो सभी बच्चे लिखिएगा ऑप्शन नंबर क्या, यहाँ पर जातीय संसद के नाम से जानते हैं किसको? बांग्लादेश की संसद को। सभी बच्चे याद रखेंगे। बांग्लादेश की राजधानी क्या है आपकी फ्रेंड्स? ढाका, ठीक है ना। बांग्लादेश की राजधानी क्या है? ढाका। और यहाँ की फ्रेंड्स मुद्रा क्या है? टका, ठीक है ना। आपकी ये तीन चीजें तो पक्का पूछी पूछी जाती हैं कि बांग्लादेश की मुद्रा क्या है, बांग्लादेश की राजधानी क्या है, बांग्लादेश की संसद को क्या कहा जाता है, तो आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, जातीय संसद। केसर का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। केसर का सबसे बड़ा उत्पादक प्रदेश कौन सा है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो केसर का सबसे अधिक उत्पादन होता है जम्मू कश्मीर में, ठीक है ना। केसर का सबसे अधिक उत्पादन कहां पर होता है? जम्मू कश्मीर में। दाचीग्राम वन्यजीव अभ्यारण्य कहां पर स्थित है आपका बेटा? दाचीग्राम वन्यजीव अभ्यारण्य ये भी स्थित है आपका फ्रेंड्स यहाँ पर कश्मीर के अंदर। सभी बच्चे याद रखिएगा कि दाचीग्राम वन्यजीव अभ्यारण्य भी कहां पर स्थित है? कश्मीर के अंदर स्थित है। जो आपका फ्रेंड्स किसके लिए प्रसिद्ध है? कस्तूरी मृग के लिए प्रसिद्ध है, इस बात को भी याद रखेंगे, ठीक है ना। कस्तूरी मृग के लिए कौन प्रसिद्ध है? दाचीग्राम वन्यजीव अभ्यारण्य स्थित है। इसके बाद में आपका फ्रेंड्स यहाँ पर जोजिला दर्रा, ये भी कहाँ पर स्थित है? आपका फ्रेंड्स जम्मू कश्मीर में स्थित है। नागिन झील आपके बेटा नाग झील, नागिन झील, नाग झील आपके फ्रेंड्स इसके बाद में अंतनाग झील, बेरीनाग झील, ये सभी के सभी कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर में स्थित है। ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा। गायकवाड़ कहाँ का शासक था? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। गायकवाड़ कहाँ का शासक था? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जिन प्यारे साथियों ने लाइक काउंट को लाइक कर दिया उनका भाई बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। जो बच्चे हमारे बच्चे में लाइक काउंट को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे। और गायकवाड़ शासक था ऑप्शन नंबर तीन बड़ौदा का। कहाँ का शासक था बेटा? बड़ौदा का शासक था। ऑप्शन नंबर तीन राइट आंसर हो जाएगा। नेत्रावती नदी किस और बहती है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा कि नेत्रावती नदी है बेटा, नेत्रावती जो नदी है वो किस ओर बहती है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो यहाँ पर सभी बच्चे याद रखिएगा कि नेत्रावती नदी है आपकी फ्रेंड्स बहती है दक्षिण की तरफ। आपका ऑप्शन नंबर चार राइट आंसर हो जाए, ठीक है ना। नेत्रावती नदी किस साइड में बहती है? दक्षिण की तरफ बहती है। आपको फ्रेंड्स इसके बारे में याद रखना है। प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी आपसे पूछी जाए, क्या पूछी जाए बेटा? यदि आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी पूछी जाए तो सबसे लंबी नदी है आपके फ्रेंड्स यहाँ पर गोदावरी, ठीक है ना। प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? गोदावरी है। इस बात को भी आप सभी बच्चे याद रखेंगे। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या? दक्षिण। फिल्म में चोखर वाली के निर्देशक कौन है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना। ये चोखर वाली जो फिल्म है ना, काफी इंपॉर्टेंट फिल्म है कि फिल्म चोखर वाली के निर्देशक कौन है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। सभी बच्चे ध्यान से क्वेश्चन का आंसर करें, आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। रितु पर्णा घोष हैं जो बेटा क्या है यहाँ पर फिल्म चोखर वाली के निर्देशक यानी कि डायरेक्टर हैं। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। सुषमा स्वराज क्या है? हमारे देश की पूर्व पहली, आपके बेटा हमारे देश की पहली पूर्णकालिक विदेश मंत्री है। क्या है? हमारे देश की पहली पूर्णकालिक विदेश मंत्री कौन है? सुषमा स्वराज है। सभी बच्चे याद रखेगा। इसके साथ ही ये बेटा कहाँ से बिलोंग करती है? हरियाणा के अंबाला से, ठीक है ना। हरियाणा के कहाँ से बिलोंग करती है? अंबाला से बिलोंग करती है। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। नेक्स्ट बेटा आपसे क्या पूछा गया, क्वेश्चन को ध्यान से सुनिएगा। आपसे पूछा गया है निम्न में से कौन एक अर्ध विकसित बच्चे को जन्म देता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा जीव है जो अर्ध विकसित बच्चे को जन्म देता है? आपको इसके बारे में बताना है। शाम को प्रतिदिन पांच बजे तैयार रहेंगे आप हिंदी की क्लास के लिए। शाम को साढ़े सात बजे रहेगी लूसेंट जीके की क्लास, साढ़े नौ बजे रहेगी आपकी रीजनिंग की क्लास। तो जो भी बच्चे आज सेशन में पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। और आप सभी बच्चे याद रखिएगा कंगारू एक अर्ध विकसित बच्चे को जन्म देता है, ऑप्शन नंबर तीन, ठीक है ना। और कंगारू की यहाँ पर बेटा एक बात और भी होती है कि कंगारू जैसे ना उसने तीन बच्चों को जन्म दिया, ठीक है, और बाय the chance वो खाना वो भोजन लेने के लिए गई, जब उसके बच्चे उसकी थैली के अंदर हैं और यहाँ पर उसको शेर या उसके कोई भी जंगली जानवर उसके पीछे पड़ गया, यानी कि वो जो उसको मारना चाहता है, तो वो क्या करती है, अपने सबसे कमजोर बच्चे को क्या कर देती है, उसके आगे फेंक देती है, ताकि क्या कर दे, वो जो जंगली जानवर उसके पीछे पड़ा है वो उसको छोड़ दे, ठीक है ना। क्योंकि यहाँ पर उनका क्या मानना है कि जो यहाँ पर ताकतवर प-, जीव जो बचे हैं, जो उसके बच्चे ताकतवर हैं, यानी कि वो आगे उसकी प्रजाति को बढ़-, बढ़ाने का काम करेंगे, और ये जो कमजोर है वो तो यदि मर भी जाएगा तो कम से कम वो बच्ची रहेगी तो अपनी प्रजाति को आगे बढ़ाने का काम कर सकती है। तो आपका फ्रेंड्स यहाँ पर यूनिसेफ दिवस कब मनाया जाता है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। अर्ध विकसित बच्चे का मतलब होता है, जैसे अपने नहीं होते हैं, अपने जैसे यहाँ पे कहते हैं अठवासा बच्चा हो गया, सतवासा बच्चा हो गया, यानी कि जो पूरी तरह से उसका जितना टाइम पीरियड है उतना टाइम पीरियड नहीं हुआ है बच्चे को। जैसे हम लोग मानते हैं अपने मेल, अ, फीमेल के अंदर माना जाए या प्र-, मानव जनजाति के अंदर माना जाए, तो बच्चे को पूर्ण विकसित कब माना जाता है, जब बच्चा नौ महीने का कंप्लीट हो जाता है ना, तो उसको हम ये मानते हैं कि वो पूर्ण विकसित है, ठीक है ना। और यदि बच्चा क्या करे, यहाँ पर एट मंथ में बच्चे माँ की डिलीवरी हो जाए या सेवेंथ मंथ में ब-, माँ की डिलीवरी हो जाती है, तो उसको हम क्या कहते हैं, अर्ध विकसित बच्चा कहते हैं। यानी कि वो पूरी तरह से क्या नहीं हुआ, कंप्लीट नहीं हुआ। अठमासा जो आठ महीने का हुआ तब वो पैदा हो गया। सतवासा किसको कहा जाता है, प्री मैच्योर बेबी जिसको बोलते हैं, ठीक है ना। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर जो आपका यूनिसेफ दिवस कब मनाया जाता है, तो सभी बच्चे याद रखेगा ऑप्शन नंबर क्या, ग्यारह दिसंबर को यूनिसेफ दिवस मनाया जाता है। सभी बच्चे याद रखेगा ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा। गुलाम वंश का अंतिम शासक कौन था, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा, आपसे बेटा क्या पूछा गया है कि यहाँ पर गुलाम वंश का अंतिम शासक कौन था, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो गुलाम वंश का अंतिम शासक था आपका फ्रेंड्स लिखिएगा ट्वेंटी नाइन का ऑप्शन नंबर दो, क्यूमरस। क्या था बेटा, क्यूमरस है जो आपका गुलाम वंश का अंतिम शासक था। सभी बच्चे याद रखिएगा कि गुलाम वंश की स्थापना किसने की थी, गुलाम वंश की जब स्थापना की बात आती है तो बारह सौ छह में किसके द्वारा की गई थी, कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा, ठीक है ना। कुतुबुद्दीन ऐबक है जिसके द्वारा क्या की गई थी बेटा, बारह सौ छह में गुलाम वंश की स्थापना की गई थी। और बारह सौ नब्बे में क्या, बारह सौ नब्बे में क्यूमरस के साथ बेटा कौन सा वंश यहाँ पर गुलाम वंश से समाप्त हो गया था। ऑप्शन नंबर दो राइट आंसर हो जाएगा। न्यूट्रॉन कैसा कण है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। न्यूट्रॉन कैसा कण है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। सभी बच्चे ध्यान से क्वेश्चन का आंसर करें। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, न्यूट्रॉन होता है बेटा आपका आवेशहीन कण, ठीक है। और ये आपका बेटा किसमें पाया जाता है, न्यूक्लियस में, ठीक है ना। आपका न्यूट्रॉन जो होता है वो किसमें पाया जाता है, न्यूक्लियस यानी कि केंद्रक के अंदर पाया जाता है। और आपका फ्रेंड्स यहाँ पर केंद्रक जो सेंटर होता है, सेंटर के अंदर क्या हमेशा कौन सा चार्ज होता है बेटा, पॉजिटिव चार्ज, ठीक है ना। आपका जो परमाणु का सेंटर होता है वो हमेशा पॉजिटिव चार्ज होता है, क्यों, क्योंकि यहाँ पर फ्रेंड्स आपका न्यूट्रॉन प्लस में प्रोटॉन होता है ना। न्यूट्रॉन प्लस में क्या होता है, प्रोटॉन होता है। प्रोटॉन पर आपका पॉजिटिव चार्ज है और आपका फ्रेंड्स न्यूट्रॉन पर नो चार्ज है, तो प्लस प्लस में जीरो करेंगे तो आपका बेटा क्या आएगा, यहाँ पर प्लस ही आ जाएगा, तो यानी कि ऑप्शन नंबर एक आवेशहीन करेक्ट आंसर हो जाएगा।
भारत में आजादी के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जिस टाइम पर भारत आजाद हुआ था उस टाइम पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। सभी बच्चे ध्यान से क्वेश्चन का आंसर करें, क्या होगा इसका राइट आंसर। जिन प्यारे साथियों ने लाइक काउंट को लाइक कर दिया उनका भाई बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। जो बच्चे हमारे बच्चे में लाइक काउंट को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे। यस बेटे, वेरी गुड, शाबाश। आंसर कीजिएगा, क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से। बेटा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष आजादी के समय कौन थे? जेबी कृपलानी थे। कौन थे? जेबी कृपलानी है जो यहाँ पर फ्रेंड्स भारत की आजादी के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे, है ना। महात्मा गांधी कब बने थे? 1924 में। 1924 के बेलगांव अधिवेशन में कौन बना था? महात्मा गांधी बना था। इस बात को भी याद रखिएगा, ठीक है ना। महात्मा गांधी क्या बना था? 1924 में बेलगांव अधिवेशन में अध्यक्ष बना। और राजेंद्र प्रसाद बेटा जेबी कृपलानी के बाद में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो अध्यक्ष बने थे वो कौन बने थे? यहाँ पर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बने थे। इस बात को भी याद रखिएगा। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। नेक्स्ट आपसे पूछा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष हुई थी? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष हुई थी? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो सभी बच्चे इस बारे में जानते हैं कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो स्थापना हुई है वो हुई है आपकी फ्रेंड्स यहाँ पर किस में, आठ, यहाँ पर क्या 28 दिसंबर अठारह सौ पिचासी को, ठीक है ना। 28 दिसंबर अठारह सौ पिचासी को क्या हुई है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष यहाँ पर बेटा स्थापना हुई है। और यहाँ पर संस्थापक कौन थे? ए ओ ह्यूम, ठीक है ना। ए ओ ह्यूम क्या है यहाँ पर बेटा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक हैं। नामकरण किया दादा भाई नौरोजी ने, ठीक है ना। नामकरण किसने किया? दादा भाई नौरोजी ने इसका नामकरण किया। इसके साथ ही यहाँ पर बेटा पहले अध्यक्ष कौन बने? तो पहले अध्यक्ष बने थे डब्ल्यू सी बनर्जी, है ना। डब्ल्यू सी बनर्जी क्या बने? इसके पहले अध्यक्ष बने। इसके साथ ही पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन बने? तो पहले मुस्लिम अध्यक्ष बने आपके फ्रेंड्स यहाँ पर बदरुद्दीन तैयब जी, है ना। पहले मुस्लिम अध्यक्ष की जब आपसे बात की जाए तो कौन बने? बदरुद्दीन तैयब जी बने। इसके साथ ही आपका फ्रेंड्स यहाँ पर अगली जो बात पूछी जाती है कि यहाँ पर पहला अंग्रेज जो क्या बना था, इसका अध्यक्ष बना, पहला अंग्रेज बना जॉर्ज यूले। जॉर्ज यूले थे जो क्या बने थे बेटा, इसके पहले अंग्रेज अध्यक्ष बने। पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी? एनी बेसेंट, है ना। पहली महिला अध्यक्ष की जब बात की जाएगी तो एनी बेसेंट बनी। और पहली भारतीय महिला अध्यक्ष की बात की जाएगी, जब क्या की जाएगी, भारतीय महिला अध्यक्ष की बात की जाएगी तो आपकी बेटा कौन बनी थी? सरोजनी नायडू, ठीक है ना। सरोजनी नायडू है जो यहाँ पर क्या बनी थी बेटा, भारत की, यहाँ पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली भारतीय महिला अध्यक्ष बनी, ठीक है। इसके बाद में आपसे यदि पूछा जाए कि पहला गैर कांग्रेसी अध्यक्ष कौन बना, आपसे कई बार ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि पहला गौर यहाँ पर क्या गैर कांग्रेसी अध्यक्ष कौन बना, तो दादा भाई नौरोजी बने, ठीक है ना। दादा भाई नौरोजी हैं, कांग्रेस के नहीं थे, ये गैर कांग्रेसी थे, और इस बात को भी आपने याद रखना है। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, यहाँ पर 28 दिसंबर अठारह करेक्ट आंसर हो जाएगा, सभी बच्चे याद रखिए, ठीक है ना? समझ में आ गया? ऑप्शन नंबर आपका तीन राइट आंसर हो जाएगा। राष्ट्रपति पर महाअभियोग का आरोप संसद के किस सदन द्वारा लगाया जा सकता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यस बेटे, वेरी गुड, शाबाश, आंसर कीजिएगा, क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? आपसे बेटा यहाँ पर पूछा गया है कि राष्ट्रपति पर महाअभियोग का आरोप संसद के किस सदन में लगाया जा सकता है? तो आपका फ्रेंड्स यहाँ पर दोनों संसद के सदनों में लगाया जा सकता है, किसी भी सदन में। यानी कि कहने का मतलब है कि राज्यसभा के द्वारा भी क्या किया जा सकता है, राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाया जा सकता है, और लोकसभा के द्वारा भी राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाया जा सकता है। आपका फ्रेंड्स महाअभियोग किसमें आता है? अनुच्छेद नंबर इकसठ में, ठीक है ना। महाभियोग किसमें आता है? अनुच्छेद नंबर इकसठ में आता है, इस बात को भी याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर तीन राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा, आपसे बेटा क्या पूछा गया है, यहाँ पर आपका क्वेश्चन पूछा गया है, संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने का अधिकार है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। संविधान का कौन सा अनुच्छेद है जिसके तहत राष्ट्रपति क्या कर सकता है, अध्यादेश जारी कर सकता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। शाबाश मेरे लाडलो, ध्यान से क्वेश्चन का आंसर करें, क्या होगा इसका राइट आंसर? बहुत ही बेहतरीन, गजब का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, बहुत अच्छी आपकी तैयारी है। जिन प्यारे साथियों ने लाइक काउंट को लाइक कर दिया उनका भाई बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। अपना प्यार साथ विश्वास बनाए रखने के लिए जो बच्चे हमारे बच्चे में लाइक काउंट को लाइक करेंगे ताकि भाई हमें भी आपसे एक मोटिवेशन मिलता रहे। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, 34 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, अनुच्छेद नंबर 123। अनुच्छेद नंबर 123 के तहत राष्ट्रपति क्या कर सकता है, अध्यादेश जारी कर सकता है। बेगम हजरत महल ट्रॉफी का संबंध किस खेल से, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। बेगम हजरत महल ट्रॉफी का संबंध किस खेल से, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। शाबाश मेरे शेरों, ध्यान से क्वेश्चन का आंसर करें, क्या होगा इसका राइट आंसर? बहुत ही बेहतरीन, गजब का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, सभी बच्चे ध्यान से क्वेश्चन का आंसर करें। और खेलों के जब क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसके ऊपर आप लोगों को स्पेशल ध्यान देने की जरूरत है। एक भाई यहाँ पर कमेंट आ रहा था कि रंगा स्वामी कप किस खेल से संबंधित है, मेरे को तो ध्यान नहीं है भाई, उसका मैंने करवाया, बच्चे बाकी कह रहे हैं कि मैडम आपने उसका फुटबॉल यहाँ पर क्या क्रिकेट बता दिया, तो बेटा उसको थोड़ा सा याद रख लेना। यदि मैंने आपका रंगा स्वामी कप को यहाँ पर क्या करवाया गया है, क्रिकेट से रिलेट करवा दिया उसमें बाय मिस्टेक, तो रंगा स्वामी कप बेटा हॉकी से कर लेना, मुझे ध्यान नहीं है कि ऐसा कोई क्वेश्चन मैंने करवाया था, बाकी आप लोग इस बात को ठीक है ना, कमेंट आया हुआ था तो कोई बात नहीं है, हो सकता है कि इस तरह की कोई गड़बड़ी हुई भी हो, मुझे नहीं पता या ध्यान है, तो आप इस बात को क्लियर कर लेना कि रंगा स्वामी कप है वो फुट यहाँ पर किससे रिलेट करता है, हॉकी से रिलेट करता है। आप इस बात को स्पेशल रूप से याद रख लेना, ठीक है ना। 35 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, राष्ट्रीय महिला फुटबॉल करेक्ट आंसर हो जाएगा, सभी बच्चे याद रखिएगा, ठीक है ना। बेगम हजरत महल ट्रॉफी का संबंध किससे है, राष्ट्रीय महिला फुटबॉल से है, आपका बेटा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, ठीक है ना।
ऑप्शन नंबर दो राइट आंसर हो जाएगा। द मार्टियार पुस्तक के लेखक कौन है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। द मार्टियार पुस्तक के लेखक कौन है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो सभी बच्चे याद रखिएगा ऑप्शन नंबर तीन कुलदीप नैयर हैं, जिनके द्वारा द मार्टियार पुस्तक को लिखा गया है। आपका फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर तीन राइट आंसर हो जाएगा। ए मेरे वतन के लोगों, ए मेरे वतन के लोगों, ये किसके द्वारा लिखा गया है? आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर कवि प्रदीप के द्वारा, ठीक है ना। कवि प्रदीप के द्वारा क्या लिखा गया? ए मेरे वतन के लोगों को लिखा गया। ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा। वेदांत शब्द का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। वेदांत शब्द का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जो बच्चे आज सेशन में पहली बार आए, आप सभी बच्चे याद रखिएगा, प्रतिदिन शाम को पांच बजे रहेगी आपकी फ्रेंड्स यहाँ पर हिंदी की क्लास, शाम को साढ़े सात बजे रहेगी आपकी यहाँ पर लूसेंट जीके की क्लास, साढ़े नौ बजे सभी बच्चे रीजनिंग की क्लास के लिए तैयार रहेंगे। कोई भी बच्चा क्लास को मिस ना करे, वक्त पर क्लास में पहुंचे ताकि फ्रेंड्स आप क्लास का भरपूर फायदा उठा सकें। उपनिषदों के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? वेदांत का, ठीक है ना। उपनिषदों के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? वेदांत शब्द का प्रयोग किया जाता है, सभी बच्चे याद रखिएगा। इसके बाद में अगला क्वेश्चन बनता है उपनिषदों का, यस बेटे, उपनिषदों का फारसी में अनुवाद, उपनिषदों का फारसी में अनुवाद किसकी सहायता से हुआ या अनुवाद किसके, अनुवाद किसके सहयोग से हुआ? तो आपका फ्रेंड्स यहाँ पर याद रखिएगा कि उपनिषदों का फारसी में अनुवाद किसके सहयोग से हुआ था? दारा सिक्को के सहयोग से। किसके सहयोग से हुआ था? दारा सिक्को के सहयोग से। यहाँ पर क्या हुआ था बेटा? यहाँ पर उपनिषदों का फारसी में अनुवाद हुआ था, इस बात को याद रखिएगा। दारा सिक्को कौन था? यहाँ पर फ्रेंड्स शाहजहां का पुत्र था, जिसे क्या किया था? औरंगजेब ने राजगद्दी के लिए मरवा दिया था। आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। नेक्स्ट आपसे पूछा बेटा, हल्दिया तेल शोधक कारखाना निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। ये हल्दिया जो शब्द है ना, हल्दिया नदी घाटी है, नदी, हल्दिया नदी को यदि हम देखते हैं तो हमें पता है कि कोलकाता बेटा किस नदी के किनारे स्थित है? हल्दिया नदी के किनारे, है ना। कोलकाता है वो किस नदी कर, के तट पर है? आपका फ्रेंड्स हल्दिया नदी के तट पर है। और हल्दिया तेल शोधक कारखाना भी कहां पर आ जाएगा? आपका फ्रेंड्स पश्चिम बंगाल में। कहां पर आ जाएगा? पश्चिम बंगाल के अंदर आ जाएगा, सभी बच्चे याद रखिएगा। इसके साथ अगली जो बात आती है आपका फ्रेंड्स गुजरात में कौन सा है? अलंकेश्वर तेल क्षेत्र है ना, अलंके, अलंग केश्वर तेल क्षेत्र है आपका फ्रेंड्स अलंकेश्वर है, अकेलकेश्वर नहीं, अलंकेश्वर जो तेल क्षेत्र है वो भी कहां पर स्थित है? आपका फ्रेंड्स एक गुजरात में स्थित है, इस बात को भी याद रखिएगा। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। नेक्स्ट बेटे आपसे पूछा गया क्वेश्चन को ध्यान से सुनना, very very most important question आपकी स्क्रीन पर है। आप लोगों ने बुलेट प्रूफ जैकेट के बारे में सभी ने सुना होगा, बुलेट प्रूफ जैकेट जो होती है उसके बारे में सभी ने सुन रखा है, सभी को पता है कि उसके अंदर से गोली क्या नहीं होती है, पार नहीं होती, ठीक है ना। बुलेट प्रूफ जो जैकेट होती है उसके अंदर से क्या नहीं होती है, गोली पार नहीं होती है, आप सभी को पता है। अब क्वेश्चन क्या है उसको ध्यान से सुनेगा कि खालिस्तान फाइबर का प्रयोग बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने के लिए किया जाता है। आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है, ऐसा कौन सा फाइबर है जिसके द्वारा क्या बनाते हैं, बुलेट प्रूफ जैकेट बनाते हैं। आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यहाँ पर फ्रेंड्स आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, केवलर। केवलर है जो बेटा क्या करता है, बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने में यहाँ पर मदद करता है। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। यहाँ पर नायलॉन की तो बेटा रस्सी होती है जिस पर मम्मी कपड़े सुखाती है, ठीक है ना। नायलॉन की तो क्या बनती है, आपके घर में रस्सी होती है जिस पर मम्मी क्या करती है, कपड़े सुखाती है। बेटा उससे कहाँ गोली रुकेगी, उसके अंदर से तो ऊंचाई कितनी भी मोटी आप बना लीजिए, गोली तो धड़ाक से निकल जाएगी, ठीक है ना। यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, केवलर है जो फाइबर जिसका प्रयोग किसके लिए किया जाता है, बुलेट प्रूफ जैकेट के लिए किया जाता है। सभी बच्चे याद रखेगा ऑप्शन नंबर तीन। अगले क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा, जो तुम आंसर बता के आए थे ना वो इस क्वेश्चन का आंसर होगा, आप ध्यान से सुनेगा। निम्न में से किस फाइबर का प्रयोग ब्रुश के दांत बनाने के लिए किया जाता है? जो तुम लोग अपने दांतों को साफ करने के लिए जो ब्रुश यूज करते हो, इसके बाद में कपड़े साफ करने के लिए जो हम ब्रुश यूज करते हैं, इसके बाद में जो बर्तन साफ करने के लिए मम्मी जूना यूज करती है, उसके अंदर जो तार लगा होता है ना, वो तार किसका होता है, नायलॉन का होता है। तो आपका फ्रेंड्स यहाँ पर ब्रुश के जो ब्रिसल्स हैं वो किसके बने होते हैं, आपका फ्रेंड्स फोर्टी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, नायलॉन छियासठ। किसके बने होते हैं, नायलॉन छियासठ है, जिसके किसमें उपयोग किया जाता है, ब्रुश के जो दांत है उनके बनाने में किया जाता है। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। समझ में आ गई बात? हाँ भाई, अब तो गलती नहीं होगी या आप भी गलती करोगे? सेब का उत्पाद, यहाँ पर सेब का सबसे बड़ा उत्पादक है राज्य व संघ शासित प्रदेश कौन सा है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यहाँ पर बेटा आपसे क्या पूछ लिया कि सेब का सबसे बड़ा उत्पादक या संघ, यहाँ पर प्रदेश या फिर कह सकते हैं संघ शासित प्रदेश कौन सा है, तो आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर में सबसे ज्यादा क्या होता है बेटा, सेब का उत्पादन होता है, सभी बच्चे याद रखिएगा। केसर का उत्पादन भी सबसे ज्यादा कहां पर होता है आपका फ्रेंड्स से जम्मू कश्मीर में होता है, ठीक है। उत्तर यहाँ पर हिमाचल प्रदेश की कुल्लू घाटी है, जहां पर बेटा क्या होता है, कुल्लू घाटी के अंदर सेब का उत्पादन सबसे अधिक होता है, सभी बच्चे याद रखिएगा। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर गेहूं के उत्पादन में, गेहूं के उत्पादन में आपका फ्रेंड्स पंजाब कौन से नंबर पर आता है, सेकंड नंबर पर आता है, इस बात को भी याद रखिएगा। और भारत का सबसे पहला राष्ट्रीय उद्यान, भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कहां पर स्थित है, तो आपका फ्रेंड्स ये स्थित है उत्तराखंड में, जिसका नाम क्या है राष्ट्रीय उद्यान का, आपका फ्रेंड्स यहाँ पर रामगंगा नेशनल पार्क, ठीक है ना। रामगंगा नेशनल पार्क के नाम से अब इसको फिलहाल जानते हैं, ठीक है ना। वैसे इसको हम पहले किसके नाम से जानते थे, जिम कार्बेट के नाम से, ठीक है ना। पहले किसके नाम से जानते थे, जिम कार्बेट के नाम से जानते थे। और उससे पहले यदि पूछा जाए तो उससे पहले जानते थे हिमस, यहाँ पर क्या हिलस है, नेशनल पार्क के नाम से, ठीक है। हिलसा नेशनल पार्क के नाम से पहले किसको जाना जाता था? यहाँ पर फ्रेंड्स जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान को जाना जाता था। ऑप्शन नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा एक। कार्ल मार्क्स किस देश से संबंधित हैं? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। कार्ल मार्क्स का संबंध किस देश से है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। सभी बच्चे गौर से क्वेश्चन का आंसर करें, क्या होगा इसका राइट आंसर? बहुत ही बेहतरीन जबरदस्त क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, बहुत अच्छी आपकी तैयारी है। आपका छियासठ इसके साथ वो लगा रखा है, इसका टाइप है वो, ठीक है ना। नायलॉन छियासठ क्या है, यहाँ पर नायलॉन का टाइप है, इस बात को याद रखिएगा। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, यहाँ पर फ्रेंड्स कार्ल मार्क्स के किस देश से संबंधित है, 42 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो जर्मनी से। आपका फ्रेंड्स जर्मनी करेक्ट आंसर हो जाएगा, सभी बच्चे याद रखिएगा। नेक्स्ट आपसे पूछा बेटा किस वस्तु का भार चंद्रमा पर, यहाँ पर किसी वस्तु का भार चंद्रमा पर क्या होगा, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। किसी वस्तु का जो भार है, वेट है, वो चंद्रमा पर कैसा होगा, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो किसी वस्तु का भार है चंद्रमा पर घट जाएगा, क्योंकि हमें पता है कि यहाँ पर फ्रेंड्स पृथ्वी का जो भार है वो यहाँ पर किसी व्यक्ति का जो भार है चंद्रमा पर किसी व्यक्ति के भार का एक बटे छह होता है। तो आपका फ्रेंड्स यहाँ पर क्या हो जाएगा, घटेगा, ऑप्शन नंबर दो राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। किसी वस्तु का भार चंद्रमा पर क्या होता है बेटा, घटेगा, ऑप्शन नंबर दो राइट आंसर हो जाएगा। संगमरमर का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। संगमरमर का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। सभी बच्चे ध्यान से क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा, क्या होगा इसका राइट आंसर। तो संगमरमर का सबसे अधिक उत्पादन किया जाता है राजस्थान में, सभी बच्चे याद रखिएगा। राजस्थान में मकराना जो क्षेत्र है जहां पर बेटा संगमरमर का उत्पादन सबसे अधिक होता है। चांदी का उत्पादन भी सबसे ज्यादा कहां पर होता है आपका फ्रेंड्स है राजस्थान के अंदर होता है। इसके बाद में खेतड़ी आपका बेटा किसके लिए प्रसिद्ध है, तांबे के लिए, ठीक है ना। खेतड़ी किसके लिए प्रसिद्ध है, तांबे के लिए प्रसिद्ध है, आप इस बात को भी याद रखिएगा। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो राजस्थान। जिप्सम का भी उत्पादन सबसे ज्यादा कहां पर होता है, तो जिप्सम का उत्पादन भी सबसे ज्यादा राजस्थान के अंदर होता है, सभी बच्चे याद रखिएगा। आंध्र प्रदेश में सबसे ज्यादा बेटा किसका होता है, लाल मिर्च का उत्पादन होता है, ठीक है ना। आंध्र प्रदेश में सबसे ज्यादा लाल मिर्च का, मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा सोयाबीन का होता है। सोयाबीन के बाद में सबसे ज्यादा हीरे का उत्पादन भी कहां पर होता है, मध्य प्रदेश में होता है। इसके साथ ही आपका फ्रेंड्स मध्य प्रदेश के अंदर वनों का जो एरिया है वो सबसे ज्यादा, वन सबसे ज्यादा कहां पर पाए जाते हैं, मध्य प्रदेश में। इसके बाद में राष्ट्रीय उद्यान और अभ्यारण्य भी सबसे ज्यादा कहां पर है, राष्ट्रीय उद्यानों की अभ्यारण्यों की बात की जाए तो ये भी सबसे ज्यादा कहां पर है, मध्य प्रदेश के अंदर स्थित है, इस बात को भी याद रखिएगा। इसके साथ ही आपका फ्रेंड्स पंजाब, पंजाब के अंदर क्या है, यहाँ पर फ्रेंड्स सबसे ज्यादा किसका उत्पादन होता है, गेहूं का, अनाजों का उत्पादन सबसे ज्यादा कहां पर होता है, पंजाब के अंदर होता है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो राजस्थान। चीन का शोक किस नदी को कहा जाता है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जिस प्रकार से बिहार का शोक किसे कहा जाता है, बिहार का शोक कहा जाता है आपकी फ्रेंड्स यहाँ पर किस नदी को, कोसी नदी को ना, कोसी नदी है उसको बिहार का शोक कहा जाता है, सभी बच्चे जानते हैं। अब बिहार का शोक कहने का मतलब क्या है आपका फ्रेंड्स, इसके द्वारा जब भी कोई प्राकृतिक आपदा आती है तो सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाया जाता है। ठीक उसी प्रकार से आपका फ्रेंड्स यहाँ पर अगली जो बात आती है कि आपका फ्रेंड्स वांगो नदी है, वांगो नदी के अंदर आपका फ्रेंड्स सबसे ज्यादा क्या होता है, यहाँ पर वांगो नदी है जिसको क्या कहा जाता है, चीन का शोक कहा जाता है। आप सभी बच्चे याद रखिएगा ऑप्शन नंबर क्या, यहाँ पर friends option number correct answer हो जाएगा। बिल्कुल राजस्थान के खेतड़ी में तांबा, यहाँ पर हम लोग जब पढ़ते हैं ना, जब हम लोग यहाँ पर पढ़ते हैं कि खेतड़ी के अंदर सबसे ज्यादा किसका उत्पादन होता है, तो खेतड़ी राजस्थान के अंदर हम सबसे ज्यादा क्या मान के चलते हैं, तांबे का उत्पादन होता है, ठीक है। आपका ये बात बिल्कुल सही है क्योंकि राजस्थान के अंदर भाई जब चांदी होगी तो वो सभी प्रकार से राजस्थान के सभी एरियो के अंदर ही पाई जाएगी। जिस प्रकार से हरियाणा के महेंद्रगढ़ को क्या माना जाता है, रूर प्रदेश माना जाता है, क्योंकि हरियाणा के महेंद्रगढ़ के अंदर लगभग सभी खनिज पदार्थ पाए जाते हैं। उसी प्रकार से राजस्थान के सभी क्षेत्रों में पाया जाता है, लेकिन पर्टिकुलर कोई एरिया जो किसके लिए क्या किया है यहाँ पर मेन माना गया तो उसको हम उसी चीज में लेते हैं, ठीक है ना। आपका फ्रेंड्स वांगो करेक्ट आंसर हो जाएगा, सभी बच्चे याद रखेगा। सांगपो कौन सी है रे, सांगपो आपकी कौन सी है, ब्रह्मपुत्र है ना। ब्रह्मपुत्र नदी को सांगपो कहा जाता है, कहां पर है आपका फ्रेंड्स ब्रह्मपुत्र को सांगपो कहते हैं तिब्बत के अंदर, ठीक है ना। तिब्बत में इसको किसके नाम से जाना जाता है, सांगपो के नाम से जानते हैं किसको, ब्रह्मपुत्र नदी को। ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा। डीजल इंजन का निर्माण कि निम्न में से कहां होता है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। डीजल इंजन का निर्माण निम्न में से कहां होता है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यस बेटे ध्यान से क्वेश्चन का आंसर करें, क्या होगा इसका राइट आंसर। बहुत ही बेहतरीन जबरदस्त क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। हाँ भाई सुनाओ, आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या 46 का ऑप्शन नंबर तीन वाराणसी, ठीक है ना। वाराणसी के अंदर क्या होता है बेटा, डीजल इंजन का निर्माण होता है, सभी बच्चे याद रखेगा ऑप्शन नंबर तीन। किस रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। किस रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो सभी बच्चे जानते हैं कि जब तरंग दैर्ध्य की बात आती है, वेवलेंथ की बात आती है, तो वेवलेंथ सबसे ज्यादा बेटा किसका होता है, तो वेवलेंथ सबसे ज्यादा होता है लाल रंग का, ठीक है ना। लाल रंग का वेवलेंथ सबसे ज्यादा होता है। प्रकाश संश्लेषण भी इसी कारण से, प्रकाश संश्लेषण की जो प्रक्रिया है सबसे ज्यादा किसमें होती है, लाल रंग के अंदर ही होती है, इस बात को भी याद रखिएगा। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। नेक्स्ट आपसे पूछा बेटा फुटबॉल में कौन सी गैस भरी जाती है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। फुटबॉल में कौन सी गैस भरी जाती है, तो सभी बच्चे जानते हैं कि फुटबॉल के अंदर हीलियम गैस को भरा जाता है। ऑप्शन नंबर चार करेक्ट आंसर हो जाएगा। हीलियम गैस का उपयोग ही बेटा किसमें किया जाता है, जो ऑक्सीजन सिलेंडर होते हैं ना, जो ऑक्सीजन के सिलेंडर होते हैं जिनका उपयोग बेटा किसके लिए किया जाता है, यहाँ पर रोगियों को ऑक्सीजन प्रोवाइड करवाने के लिए। इसके साथ ही आपका बेटा पर्वतरोही होते हैं उनको ऑक्सीजन प्रोवाइड करवाने के लिए। इसके बाद में आपका बेटा जो गोताखोर होते हैं उन्हें जो यहाँ पर क्या दिए जाते हैं, ऑक्सीजन सिलेंडर दिए जाते हैं। उन ऑक्सीजन सिलेंडरों के अंदर क्या होती है, ऑक्सीजन प्लस में हीलियम होती है। क्या होती है, ऑक्सीजन प्लस में हीलियम होती है। इस बात को भी याद रखिएगा। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार हीलियम।
कुनैन किससे प्राप्त किया जाता है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। कुनैन किससे प्राप्त किया जाता है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जिस प्रकार से आपका तंबाकू के अंदर क्या होता है बेटा, निकोटीन है ना, तंबाकू के अंदर कौन से रसायन का प्रयोग किया जाता है, निकोटीन रसायन होता है, सभी बच्चे जानते हैं। उसी प्रकार से आपका फ्रेंड्स सिनकोना की छाल से किसको प्राप्त करते हैं, कुनैन को प्राप्त करते हैं। आपका फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर तीन। जिस प्रकार से आपने पढ़ा था ना कि जब यहाँ पर क्या कोविड नाइनटीन लगा था, भारत ने हाइड्रोक्लोरोक्विन, मतलब कुछ भी जो भी मिल रहा है लगे पड़े हैं एक्सपेरिमेंट करने के, ठीक है ना। जब कोविड नाइन्टीन आया तो कभी कैंसर की दवाइयां दे रहे हैं, कभी उसके अंदर मलेरिया की दवाई देने लग रहे हैं, कभी उसके अंदर पीलिया की दवाई दे रहे हैं, मतलब कोई तो सेट बैठे कि जिससे वो क्या हो सके, यहाँ पर लोगों को बचाया जा सके। तो उस टाइम पर भारत ने हाइड्रोक्लोरोक्विन का बहुत ज्यादा क्या किया था, दूसरे देशों के अंदर व्यापार किया था, इस बात को भी याद रखिएगा, ठीक है ना। यूरेनियम का सबसे बड़ा उत्पादक है राज्य कौन सा है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यूरेनियम का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है, तो यूरेनियम का सबसे ज्यादा उत्पादन किया जाता है आपका फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर तीन झारखंड में, ठीक है ना। झारखंड के जादूगोड़ा, आपका फ्रेंड्स जादूगोड़ा के अंदर क्या है, यूरेनियम की खानें पाई जाती हैं, इस बात को भी याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर तीन राइट आंसर हो जाएगा, सभी बच्चे याद रखेंगे। मदन मोहन मालवीय, यहाँ पर बेटा क्वेश्चन क्या है कि मदन मोहन मालवीय के द्वारा किस विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। वाह मेरे शेरों, तुमने तो बड़ा कमाल कर रखा है, हे भगवान कि तुम्हें किसी की नजर ना लग जाए। अरे ओ गधों, ये क्या कर रखा है तुम लोगों ने, लाइक काउंटर की इतनी बुरी हालत, मेरे तो देख के यहाँ पे तोते से उड़ गए। भगवान मेरे पास कैसे कैसे बच्चे बैठे हैं जो यहाँ पर मतलब हम लोगों को सारी ड्यूटी याद दिला देते हैं, मैडम टाइम पे क्लास में आया करो, अच्छे क्वेश्चन कराया करो, हाँ आप ऐसे क्वेश्चन करवाइए जो हमारे पेपर में आ सके, ये कीजिए वो करिए। अर्थ हमें तुम्हें एक लाइक काउंटर को लाइक करने के लिए क्या रखा, वो भी बस का नहीं है तुम्हारे, निकम्मे। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर मदन मोहन मालवीय के द्वारा बेटा कौन से विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी। अगले क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा कि जीवन बीमा का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष किया गया, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जीवन बीमा का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष किया गया, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा 1956 के अंदर क्या किया गया था, 1956 के अंदर एलआईसी का यहाँ पर बेटा राष्ट्रीयकरण किया गया था, सभी बच्चे याद रखेगा। 1955 में किसका राष्ट्रीयकरण हुआ था, एसबीआई का, ठीक है ना। एसबीआई का राष्ट्रीयकरण की बात आएगी तो 1955, उन्नीस सौ उनचास में किसका राष्ट्रीयकरण हुआ था, आरबीआई का राष्ट्रीयकरण हुआ था, सभी बच्चे याद रखेगा। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। नेक्स्ट बेटे आपसे क्या पूछा गया, दल बदले विरोधी विधेयक। जिस प्रकार से आप जानते हैं कि दल बदले विरोधी विधेयक है वो आपका फ्रेंड्स यहाँ पर एक तरह से क्या लगा दिया, जो नेता है उनके ऊपर रोक लगा दी, ठीक है ना। मतलब जो सरकार जीतती थी उसी की सरकार में जाके पहले घुस जाते थे। तो आपका फ्रेंड्स यहाँ पर दल बदल विरोधी विधेयक है वो आपका फ्रेंड्स यहाँ पर किसके शासनकाल में पारित हुआ था, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यस बेटे ध्यान से क्वेश्चन का आंसर करें, क्या होगा इसका राइट आंसर। दल बदल विरोधी विधेयक किसके प्रधानमंत्री के कार्यकाल में पास हुआ था, तो आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा राजीव गांधी के कार्यकाल में उन्नीस सौ पिचासी में दल बदल विरोधी विधेयक है उसको पारित किया गया था। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, सभी बच्चे याद रखेगा। एक डिग्री देशांतर की सर्वाधिक दूरी कहां पर होती है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। एक डिग्री देशांतर की सर्वाधिक दूरी कहां पर होती है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। सभी बच्चे ध्यान से क्वेश्चन का आंसर करें, क्या होगा इसका राइट आंसर। आप सभी बच्चे याद रखेगा कि प्रतिदिन शाम को पांच बजे रहेगी आपकी फ्रेंड्स यहाँ पर हिंदी की क्लास, शाम को साढ़े सात बजे सभी बच्चे Gk की क्लास के लिए तैयार रहेंगे और साढ़े नौ बजे रहेगी आपकी फ्रेंड्स यहाँ पर रीजनिंग की क्लास। कोई भी बच्चा क्लास को मिस ना करें। आपका फ्रेंड्स एक डिग्री देशांतर की सर्वाधिक दूरी कहां पर होती है, तो सभी बच्चे याद रखेगा ऑप्शन नंबर एक भूमध्य रेखा पर। किस पर होती है? भूमध्य रेखा पर होती है। आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। और यदि मैं पूछूं जीरो डिग्री अक्षांश रेखा, जीरो डिग्री अक्षांश जो रेखा है उसे आपका बेटा जीरो डिग्री अक्षांश किस रेखा को कहा जाता है, यदि मैं ये आपसे पूछूं तो क्या होगा राइट आंसर? जीरो डिग्री अक्षांश रेखा पर कौन सी रेखा आती है यदि आपसे ये पूछा जाए तो इसका राइट आंसर क्या होगा, फटाक से बता दो। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा, यहाँ पर कौन सी रेखा होती है, विषुवत रेखा ना। जीरो डिग्री अक्षांश पर कौन सी रेखा होती है, विषुवत रेखा होती है। इस बात को भी याद रखिएगा। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। वांडीवास का युद्ध कब हुआ था, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। वांडीवास का युद्ध कब हुआ था, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। सभी बच्चे ध्यान से क्वेश्चन का आंसर करें, क्या होगा इसका राइट आंसर। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, वांडीवास का मकर रेखा होती है जीरो डिग्री अक्षांश पर, या विषुवत रेखा होती है। अरे मकर रेखा होती है या आपकी विषुवत रेखा होती है। अरे गधों, विषुवत रेखा यहाँ पर क्या है, विषुवत रेखा पर दिन और रात कितने कितने घंटे के होते हैं, बारह बारह घंटे के नहीं होते, बिल्कुल बिल्कुल बीच से नहीं काट दिया उसको। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर वांडीवास का युद्ध किस वर्ष हुआ था, तो सभी बच्चे याद रखेगा सत्रह सौ साठ में वांडीवास का युद्ध हुआ। किसके बीच में, अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच में, ठीक है ना। अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच में क्या हुआ था आपका फ्रेंड्स, वांडीवास का युद्ध हुआ था, सभी बच्चे याद रखिए, ठीक है ना। फ्रांसीसियों के बीच में कौन सा युद्ध हुआ था, वांडीवास का युद्ध, जिसमें क्या हुई, फ्रांसीसियों की हार हुई और जिसके बाद में अंग्रेजों को एक तरह से व्यापार करने का पूरा मौका मिल गया। किसके अंदर, भारत के अंदर, ठीक है ना। यहाँ पर अंग्रेजों के कहीं ना कहीं पहले पैर किसने रोक रखे थे, व्यापार करने से, अपना विकास करने से फ्रांसीसियों ने। लेकिन सत्रह सौ साठ में जो ये वांडीवास का युद्ध हुआ इसके बाद में तो बिल्कुल खुले हो गए।
जिस प्रकार से आप जानते हैं कि सत्रह सौ सत्तावन में किसके साथ लड़ाई हुई, यहाँ पर सिराजुद्दौला के साथ कौन सा युद्ध हुआ? प्लासी का युद्ध हुआ, है ना। प्लासी का युद्ध किसके साथ हुआ? आपका फ्रेंड्स यहाँ पर सिराजुद्दौला के साथ हुआ। फिर हो गया ये वांडीवास का युद्ध 1760 में। इसके बाद में आपका 1761 के अंदर फिर वो कौन सा हो गया? पानीपत की तीसरी लड़ाई होगी। और पानीपत की तीसरी लड़ाई हुई, उसके अंदर भी फायदा किसको मिला? अंग्रेजों को मिला। इसके बाद में 1764 के अंदर किसके साथ होगी? यहाँ पर बक्सर का युद्ध हो गया, उसका फायदा भी किसको मिला? अंग्रेजों को मिला। मतलब कि सत्रह सौ सत्तावन के बाद में तो अंग्रेजों की लोटरियां या लोटरियां लगने लग रही थी कि भारत के अंदर उनको अपना वर्चस्व फैलाने का पूरा मौका मिलने लग रहा था। ऑप्शन नंबर आपका दो राइट आंसर हो जाएगा, सभी बच्चे याद रखिएगा। आपका फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, भारतीय जनसंघ के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। भारतीय जनसंघ के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। सभी बच्चे ध्यान से क्वेश्चन का आंसर करें, क्या होगा इसका राइट आंसर। जिन प्यारे साथियों ने लाइक काउंट को लाइक कर दिया उनका भाई बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। जो बच्चे हमारे बच्चे में यदि आपको पढ़ने में मजा आ रहा है तो एक बार फटाफट से दिल खोल के लाइक करेंगे। चैनल पर नए हैं यदि आप प्रतिदिन हमारी क्लासेस लेना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे। आपका बेटा भारतीय जनसंघ के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो सभी बच्चे याद रखेगा। यहाँ पर डॉक्टर है श्यामा प्रसाद मुखर्जी हैं जो भारतीय जनसंघ के प्रथम अध्यक्ष थे, सभी बच्चे याद रखेगा। हमारे देश के पहले यहाँ पर बेटा प्राइम मिनिस्टर कौन बने थे? तो हमारे देश के पहले प्राइम मिनिस्टर बने थे यहाँ पर जवाहरलाल नेहरू, सभी बच्चे याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर तीन राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से कृत्रिम रबड़ किसे कहते हैं? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। निम्नलिखित में से कृत्रिम रबड़ किसे कहा जाता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। सभी बच्चे याद रखिएगा कि कृत्रिम रबड़ के नाम से जाना जाता है आपका बेटा 57 का ऑप्शन नंबर क्या यहाँ पर फ्रेंड्स आपका नियोप्रीन को किसको जाना जाता है? नियोप्रीन है जिसे कृत्रिम रबड़ के नाम से जाना जाता है। आपका फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर तीन राइट आंसर हो जाएगा। रबड़ का उत्पादन सबसे अधिक कहां पर होता है? तो रबड़ का उत्पादन सबसे अधिक होता है केरल में, ठीक है ना। केरल राज्य में रबड़ का उत्पादन सबसे अधिक, थोरियम का उत्पादन भी सबसे अधिक कहां पर होता है? आपका फ्रेंड्स केरल में होता है। काजू का उत्पादन भी सबसे अधिक कहां पर होता है? आपका फ्रेंड्स यहाँ पर काजू का उत्पादन भी सबसे ज्यादा कहां पर होता है? केरल के अंदर होता है। इसके बाद में मसालों का बगीचा भी किसे कहा जाता है? केरल को, ठीक है ना। मसालों का जो बगीचा है उसे भी किसे कहा जाता है? केरल को कहा जाता है। तो आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, नियोप्रीन करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये बात याद रखना, आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, ठीक है ना। नेक्स्ट आपसे पूछा गया रसायन जगत में आपका बेटा क्वेश्चन पर जो सुबह सुबह तुम लोग नहाने धोने के अंदर क्या यूज करते हो? साबुन का यूज करते हो, करते हो ना। जब तक भाई साबुन पूरा क्या है झाग झाग नहीं हो जाए, जब तक यहाँ पर पूरा मुंह चमक ना जाए, बार बार में लगाए जाएंगे इस मुंह के ऊपर साबुन। तो आपका फ्रेंड्स यहाँ पर रसायन जगत में रस, साबुन को किसका लवण कहते हैं? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जो केमिकल्स के अंदर हम लोग किसका यूज करते हैं? साबुन का इस्तेमाल जो करते हैं वो साबुन का इस्तेमाल किसका एक हिस्सा है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यस बेटे ध्यान से क्वेश्चन का आंसर करेंगे, क्या होगा इसका राइट आंसर? बहुत ही बेहतरीन।
जबरदस्त क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, बहुत अच्छी आपकी तैयारी है, सभी बच्चे गौर से क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा। वेरी गुड वेरी गुड, बहुत बढ़िया, ध्यान से क्वेश्चन का आंसर करें। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर रसायन जगत के अंदर है आपका फ्रेंड्स साबुन हमें किससे प्राप्त होती है, तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर क्या, यहाँ पर फ्रेंड्स आपका वसीय अम्ल से प्राप्त होती है। किससे प्राप्त होती है? वसीय अम्ल यानी कि फैटी एसिड से प्राप्त होती है। आप बेटा इस बात को याद रखिए, ठीक है ना। किससे प्राप्त होती है? फैटी एसिड से प्राप्त होती है। ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाए। पानी के अंदर ध्वनि सुनने वाला यंत्र कौन सा है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यानी कि फ्रेंड्स पानी के अंदर जो लोग हैं, मान लीजिए जैसे पनडुब्बी होती है, जो नेवी के अंदर पनडुब्बी का यूज करते हैं, वो यहाँ पर फ्रेंड्स पानी के अंदर की आवाज सुनने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो पानी के अंदर आवाज को सुनने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? हाइड्रोफोन का, ठीक है ना। पानी के अंदर आवाज को सुनने के लिए आपका बेटा हाइड्रो मतलब कि पानी, और सुन यहाँ पर सुनने के लिए किसका यूज करते हैं? फोन का। तो हाइड्रोफोन का इस्तेमाल किया जाता है किसके अंदर? पानी के अंदर आवाज को सुनने के लिए। ऑप्शन नंबर तीन आपका राइट आंसर हो जाएगा, सभी बच्चे याद रखिएगा। हाइड्रोमीटर का उपयोग किसके लिए किया जाता है? पानी की मात्रा को नापने, ठीक है ना। हाइड्रोमीटर का प्रयोग बेटा किसे नापने के लिए किया जाता है? जल को नापने के लिए हाइड्रोमीटर का उपयोग किया जाता है। आपका फ्रेंड्स फैदोमीटर का उपयोग किसके लिए किया जाता है? तो फैदोमीटर का उपयोग पानी की गहराई नापने के लिए, ठीक है ना। पानी की गहराई को हम किससे नापते हैं? तो पानी की गहराई को नापते हैं हम किससे? फैदोमीटर से। इस बात को भी याद रखिएगा। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। अधिकांश मौसमी घटनाएं किस मंडल में घटित होती हैं? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। अधिकांश मौसमी घटनाएं किस मंडल में घटित होती हैं? तो सभी बच्चे अभी पढ़ के आए थे। जो पहले क्वेश्चन पर आपका फ्रेंड्स कंफ्यूज कर देती हूँ, कैसे कंफ्यूज कर दिया भाई बताओ, कैसे कंफ्यूज हो गए? ऐसे कंफ्यूज हो गए तो फिर तो भाई इसका सॉल्यूशन तो सिर्फ यही है कि जो भी क्वेश्चन आपको लगता है कि कंफ्यूज हुए हैं उस क्वेश्चन को दोबारा से दो चार बार पढ़ो, ठीक है ना। उस क्वेश्चन को दो चार बार पढ़ो, उस क्वेश्चन के अंदर ये देखो कि टीचर ने मुझे कैसे पजल किया, कैसे मैं पजल हुआ, कौन से शब्द ने मुझे पजल किया, उस बारे में फिर सोचो, ठीक है ना। यदि मैं तुम्हें पजल करने में कामयाब हूं, मतलब कि फिर तो यहाँ पर क्या है, आप लोगों को सही तरीके से पढ़ाया जा रहा है और आपके अंदर कंफ्यूजन पैदा हो रहा है, तो मतलब उसको अभी आपको ठीक करने की आवश्यकता है, ठीक है ना। तो इस प्रकार की यदि सिचुएशन आपके सामने आ रही है तो अभी इसको अपने एग्जाम से पहले जब आप तैयारी करें उसी के अंदर खत्म करें। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, यहाँ पर पंजशीर घाटी कहाँ पर स्थित है? तो सभी बच्चे याद रखिएगा ऑप्शन नंबर दो, पंजशीर घाटी आपके बेटा अफगानिस्तान के अंदर स्थित है। कहाँ पर स्थित है? अफगानिस्तान के अंदर स्थित है। खैबर दर्रा कहाँ पर स्थित है? आपका बेटा पाकिस्तान में, ठीक है ना। खैबर दर्रे की जब बात की जाती है तो खैबर दर्रा कहाँ पर है? पाकिस्तान के अंदर स्थित है। इस बात को भी याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर दो राइट आंसर हो जाएगा। संगमरमर का सूत्र क्या होता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जी हाँ दोस्तों, क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा कि संगमरमर का सूत्र क्या होता है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। शाबाश मेरे लाडलो, ध्यान से क्वेश्चन।
यस बेटे, ध्यान से क्वेश्चन का आंसर करेंगे, क्या होगा इसका राइट आंसर कि संगमरमर का सूत्र क्या होता है? आपका बेटा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, कैल्शियम कार्बोनेट। क्या होता है? CaCO3 आपकी फ्रेंड्स कैल्शियम कार्बोनेट है, जो किसका होता है? यहाँ पर फ्रेंड्स से करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, संगमरमर का सूत्र होता है, ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा। टेफ्लॉन ब्रांड, आप लोगों ने बेटा सभी ने टेफ्लॉन के बारे में सुना है। अपने घर पे अब यहाँ पर क्या है, नॉन स्टिक बर्तनों की को यहाँ पर क्या यूज किया जाता है, आप लोगों ने देखा होगा ना। या भाई यदि लड़की शादी कर, शादी के बर्तन खरीद के लेके आ रही है तो पहले तो आते थे अपने घर में यहाँ पर किसके, स्टील के, पीतल के, और यहाँ पर किसके होते थे, तांबे के बर्तन। लेकिन आजकल जो बर्तन यूज करती हैं वो कौन से यूज करती हैं, यहाँ पर भैया नॉन स्टिक के बर्तन से नीचे कोई बर्तन मत देना, ठीक है। तो ये जो नॉन स्टिक के बर्तन होते हैं ना, उन नॉन स्टिक के बर्तनों में किसका उपयोग किया जाता है बेटा, टेफ्लॉन का उपयोग किया जाता है। टेफ्लॉन का उपयोग करने के पीछे की वजह क्या है कि यहाँ पर इसके कारण है कि उसके अंदर खाना चिपकता नहीं है, ठीक है ना, उसके अंदर खाना क्या नहीं होता है, चिपकता नहीं है। और दूसरी बात, पहले बेटा हम लोग प्रेस वगैरह करते थे तो प्रेस करते थे तो अब यहाँ पर बाय द चांस यदि कपड़े पर थोड़ी लंबी समय तक रह जाती थी तो उसके कारण क्या होता था, कपड़ा प्रेस के साथ चिपक जाता था। लेकिन अब इस प्रकार की दिक्कत भी नहीं होती, जो प्रेस के नीचे का सरफेस होता है उसके ऊपर भी क्या लगती है, टेफ्लॉन की परत लगती है। तो मतलब कि टेफ्लॉन एक तरह से क्या है, यहाँ पर नॉन स्टिक कोटिंग के लिए यूज किया जाता है। अब तुम्हारा क्वेश्चन जो पूछा गया ना, अब क्वेश्चन की तरफ ध्यान दो कि क्वेश्चन के अंदर तुमसे पूछा क्या गया है, ठीक है ना। आपसे क्वेश्चन क्या पूछा गया, आप उसकी तरफ ध्यान देंगे कि टेफ्लॉन ब्रांड का नाम किस बहुलक को व्यक्त करता है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है, ठीक है ना। टेफ्लॉन नाम का जो ब्रांड है वो किस बहुलक को व्यक्त करता है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। सभी बच्चे ध्यान से क्वेश्चन का आंसर करें, क्या होगा इसका राइट आंसर। बहुत ही बेहतरीन जबरदस्त क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, बहुत अच्छी आपकी तैयारी है, सभी बच्चे ध्यान से बताएं। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, 63 का ऑप्शन नंबर दो करेक्ट आंसर हो जाएगा। पॉलीटेट्राफ्लोरोएथिलीन को किसको करता है बेटा, पोली, तो यहाँ पर पॉलीटेट्राफ्लोरोएथिलीन को यहाँ पर क्या करता है, टेफ्लॉन ब्रांड है या बहुलक को इंडिकेट करता है। ऑप्शन नंबर दो राइट आंसर हो जाएगा, सभी बच्चे याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि हार्मोन स्रावित करती है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। इनमें से कौन सी ग्रंथि है जो हार्मोन को रिलीज करने का काम करती है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। सभी बच्चे ध्यान से क्वेश्चन का आंसर करें, क्या होगा इसका राइट आंसर। यस बेटे गौर से क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा कि निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि है जो आपका फ्रेंड्स हार्मोन स्रावित करती है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो आपकी फ्रेंड्स अधिवृक्क ग्रंथि है जो एड्रेनल हार्मोन को स्रावित करती है, थायराइड ग्रंथि थायरोक्सिन हार्मोन को स्रावित करती है ना। तो आपका फ्रेंड्स यहाँ पर कौन सी ग्रंथि है जो आपकी बेटा हार्मोन स्रावित करती है, तो आपका बेटा यहाँ पर अधिवृक्क ग्रंथि है जो भी यहाँ पर हार्मोन स्रावित करती है, और थायराइड ग्रंथि है जो भी क्या करती है, हार्मोन को स्रावित करती है। यानी कि ये दोनों की दोनों ग्रंथि आपकी हार्मोन स्रावित कर रही है।
थायरोक्सिन हार्मोन कौन यहाँ पर सेक्रेट करता है? सीधी सी बात है, थायराइड ग्रंथि सेक्रेट करती है। और आपके फ्रेंड्स यहाँ पर अधिवृक्क ग्रंथि है, वो एड्रिनल हार्मोन को सेक्रेट करती है, तो मतलब कि दोनों ही सही है। मतलब क्या है, दोनों सही है। लेकिन अब यहाँ पर करें क्या, अब यहाँ पर दोनों ऑप्शन दे दिया, आपके ऑप्शंस इस प्रकार से रिप्रेजेंट कर दिए, तो किसी एक के साथ तो जाना पड़ेगा। तो आपका फ्रेंड्स यहाँ पर किसके साथ जाएंगे, ऑप्शन नंबर एक, क्योंकि ये अधिवृक्क ग्रंथि है ना, वो थायराइड ग्रंथि से बड़ी है, तो पहले हम किसको लेंगे, यहाँ पर अधिवृक्क ग्रंथि को पहले लेंगे। यदि ऑप्शन नहीं होगा तो थायराइड ग्रंथि, यदि बोथ ऑफ दे दिया होगा तो आपका बेटा यहाँ पर both of these correct answer हो जाएगा, ठीक है ना। वैसे दोनों सही है, दोनों में कोई गलती नहीं है, लेकिन यहां पर दूसरी बात है कि जब इस प्रकार से ऑप्शन सेट कर दिए तो उसके अंदर पहले प्रेफरेंस किसको देगी, दी जाएगी, जो आपकी पहले आएगी, ठीक है ना। जो आपकी बड़ी होगी उसको हम पहले लेंगे। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय रेल संग्रहालय कहाँ स्थित है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। आप लोगों ने कई बार पेपर के अंदर भी ऑब्जर्व किया होगा कि यहाँ पर हम लोगों के जब पूछा जाता है ना कि जल में घुलनशील विटामिन कौन सा है, तो उसके अंदर आपका बी विटामिन भी ऑप्शन में दे दिया जाता है और उसके अंदर विटामिन सी भी ऑप्शन में दे दिया जाता है। अब भाई हमें पता है कि विटामिन बी भी आपका जल में घुलनशील और विटामिन सी भी जल में घुलनशील है, दोनों के दोनों आपके बेटा विटामिन से जो जल, जल में घुलनशील है। अब दोनों के दोनों जल में घुलनशील है तो अब करें क्या, तो यहाँ पर फिर हम देखते हैं कि कौन सा आपका ज्यादा सेंसिटिव है। तो विटामिन सी आपका ज्यादा सेंसिटिव होता है, लेकिन फिर भी आपके अंदर क्या बेटा इन क्वेश्चनों पर आपको क्या करना है, ऑब्जेक्शन जरूर डाल के आना, ठीक है ना। आपका फ्रेंड्स भारतीय रेल संग्रहालय कहाँ स्थित है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो भारतीय रेल संग्रहालय नई दिल्ली में स्थित है, ऑप्शन नंबर दो राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, नई दिल्ली के अंदर भारतीय रेल संग्रहालय स्थित है, ऑप्शन नंबर दो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपसे पूछा बेटा गुलाम वंश का संस्थापक किसे माना जाता है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। गुलाम वंश का संस्थापक किसे माना जाता है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यस बेटे वेरी गुड, शाबाश, आंसर कीजिएगा क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। जिन प्यारे साथियों ने लाइक काउंट को लाइक कर दिया उनका भाई बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। जो बच्चे हमारे बच्चे में लाइक काउंट को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे। और यहाँ पर सभी बच्चे याद रखेंगे कुतुबुद्दीन ऐबक गुलाम वंश का संस्थापक था, इल्तुतमिश का यहाँ पर बेटा इल्बरी वंश का संस्थापक था, और इल्बरी वंश की यहाँ पर बेटा पहल, यहाँ पर क्या पहली भारत की प्रथम यहाँ पर क्या प्रथम मुस्लिम महिला शासिका कौन थी, तो मुस्लिम महिला शासिका की जब बात आती है तो आपकी फ्रेंड्स वो कौन थी, रजिया सुल्तान थी। वो कौन थी, रजिया सुल्तान थी। इस बात को भी याद रखिएगा। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा कुतुबुद्दीन ऐबक। बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। सभी बच्चे ध्यान से क्वेश्चन का आंसर करें, क्या होगा इसका राइट आंसर। बहुत ही बेहतरीन जबरदस्त क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, बहुत अच्छी आपकी तैयारी है। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, 67 का ऑप्शन नंबर एक कर्नाटक, ठीक है ना। कर्नाटक के अंदर क्या है बेटा, बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान है, नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान भी कहां पर स्थित है आपका फ्रेंड्स कर्नाटक में, ठीक है ना। नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान भी कहां पर स्थित है आपका फ्रेंड्स कर्नाटक के अंदर स्थित है, इस बात को भी याद रखिएगा, ठीक है। इसके बाद में फ्रेंड्स आपकी अगली जो बात आती है कि पश्चिम बंगाल के अंदर कौन सी है, बुक्सा बाग परियोजना है ना, बुक्सा बाग परियोजना वो कहां पर है, पश्चिम बंगाल के अंदर स्थित है। इसके बाद में बेटा गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा वो भी कहां पर स्थित है आपका फ्रेंड्स पश्चिम बंगाल के अंदर स्थित है। तो यहाँ पर क्या गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा भी कहां पर है, पश्चिम बंगाल के अंदर स्थित है। इसके बाद में आपका फ्रेंड्स राजस्थान के अंदर कौन सा है, रणथंभौर। राजस्थान के अंदर कौन सा है, रणथंभौर जो है आपका बेटा राजस्थान के अंदर स्थित है। इसके बाद में आपका फ्रेंड्स अगली जो बात आती है कौन सा, यहाँ पर सरसिका अभ्यारण्य है आपका बेटा कौन सा अभ्यारण्य है, सरसिका जो अभ्यारण्य है वो भी कहां पर स्थित है आपका फ्रेंड्स राजस्थान के अंदर स्थित है, याद रखिएगा। मध्य प्रदेश के अंदर कान्हा किसली अभ्यारण्य, कान्हा किसली अभ्यारण्य मध्य प्रदेश के अंदर स्थित है। इसके बाद में पन्ना राष्ट्रीय उद्यान है वो भी आपका बेटा कहां पर है, मध्य प्रदेश के अंदर स्थित है। तो सभी बच्चे याद रखिएगा आपका फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर क्या, यहाँ पर आपका बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कहां पर है, कर्नाटक के अंदर स्थित है, ऑप्शन नंबर एक। शिव समुद्र में जलप्रपात किस नदी पर स्थित है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी पर स्थित है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यस बेटे वेरी गुड, शाबाश, आंसर कीजिएगा क्या होगा इसका राइट आंसर आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, यहाँ पर फ्रेंड्स शिव समुद्रम जलप्रपात आपका कावेरी नदी पर स्थित है, ऑप्शन नंबर चार करेक्ट आंसर हो जाएगा, जिसे दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है। क्या कहते हैं, दक्षिण भारत की गंगा किसे कहा जाता है, तो आपकी फ्रेंड्स कावेरी नदी को कहा जाता है। अर्ध गंगा के नाम से भी किसको जानते हैं, कावेरी नदी को। अर्ध गंगा के नाम से भी किसको जानते हैं, कावेरी नदी को जानते हैं। आपका फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर चार करेक्ट आंसर हो जाएगा। नर्मदा नदी पर जब जलप्रपात की बात आती है तो नर्मदा नदी पर कौन सा है आपका धुआंधार जलप्रपात, ठीक है ना। धुआंधार जलप्रपात कहां पर स्थित है आपका फ्रेंड्स नर्मदा नदी पर स्थित है, इस बात को भी याद रखिएगा। आपका फ्रेंड्स करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। नेक्स्ट आपसे पूछा गया बेटा शतरंज बोर्ड में कितने वर्ग होते हैं, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। आप लोगों ने सभी ने देख रखा है शतरंज का चेस का जो बोर्ड होता है उसमें क्या बने होते हैं आपके स्क्वेयर्स में होते हैं वो, ठीक है ना, यानी कि उनकी लंबाई और चौड़ाई है वो दोनों की दोनों क्या होती हैं, बराबर होती हैं। तो शतरंज बोर्ड में स्क्वेयर्स कितने होते हैं आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यस बेटे, जिन प्यारे साथियों ने लाइक काउंट को लाइक कर दिया उनका भाई बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। जो बच्चे हमारे आज पहली बार आए आप बेटा याद रखिएगा डेली शाम को सात बजकर तीस मिनट पर रहेगी बेटा आपकी Gk की क्लास, दोपहर में आपकी दो बजे रहेगी Gk की क्लास, और सुबह आप सभी बच्चे साढ़े छह बजे Gk की क्लास के लिए तैयार रहेंगे। कोई भी बच्चा क्लास को मिस ना करे, वक्त पर क्लास में पहुंच जाए। तो शतरंज बोर्ड में कितने वर्ग होते हैं तो सभी बच्चे याद रखेगा ऑप्शन नंबर चार चौसठ, ठीक है ना। कितने वर्ग होते हैं, सिक्सटी फोर वर्ग होते हैं। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। सभी बच्चे याद रखेगा कि, कि कौन कौन सा बच्चा है जो शतरंज खेलता है। हाँ भाई कौन सा कौन कौन सा बच्चा है जो शतरंज खेलता है? ग्रैंड मास्टर हमारी क्लास में भी तो बैठे होंगे का तो। यस बेटे, विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। सभी बच्चे गौर से क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा तो आप सभी जानते हैं विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? वाशिंगटन डीसी में स्थित है ना। वाशिंगटन डीसी किसकी राजधानी है? आपकी फ्रेंड्स अमेरिका की राजधानी है। अमेरिका की राजधानी है, कह सकते हैं यूएसए की राजधानी कौन सी है? आपकी फ्रेंड्स वाशिंगटन डीसी है। और आपका फ्रेंड्स यहाँ पर अगली जो बात आती है कौन सी, यहाँ पर 1960 के अंदर जो शिमला यहाँ पर सिंधु घाटी समझौता हुआ था, सिंधु घाटी जो सिंधु नदी समझौता है वो आपका फ्रेंड्स किसने करवाया था? विश्व बैंक ने करवाया था ना। सिंधु नदी समझौता है वो किसने करवाया था? यहाँ पर विश्व बैंक ने करवाया था। किसके बीच में? भारत और पाकिस्तान के बीच में, ठीक है ना। भारत और पाकिस्तान के बीच में क्या करवाया था? सिंधु नदी समझौता कब करवाया था? 1960 में। सभी बच्चे याद रखिएगा। यूएनओ के का मुख्यालय कहां पर स्थित है? आपका फ्रेंड्स न्यूयॉर्क में स्थित है, इस बात को भी याद रखिएगा। और वाशिंगटन डीसी किस नदी के किनारे स्थित है? पोटोमैक नदी के किनारे स्थित है, ठीक है ना। पोटोमैक नदी के किनारे क्या है? वाशिंगटन डीसी, सभी बच्चे याद रखिएगा। कांग्रेस का नाम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस किसके द्वारा रखा गया? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। ये क्वेश्चन तो मैं आपको ऑलरेडी करवा चुकी हूँ ना कि कांग्रेस का नाम है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस किसके द्वारा रखा गया, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यस बेटे, गौर से क्वेश्चन का आंसर करें, क्या होगा इसका राइट आंसर? बहुत ही बेहतरीन जबरदस्त क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, बहुत अच्छी आपकी तैयारी है। जिन प्यारे साथियों ने लाइक काउंट को लाइक कर दिया उनका भाई बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। जो बच्चे हमारे बचे हुए हैं शाम यहाँ पर बेटा फटाफट से लाइक काउंट को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे और दादा भाई नौरोजी को याद रखेंगे। दादा भाई नौरोजी हैं जिनके द्वारा बेटा क्या की गई थी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता की गई थी, सभी बच्चे याद रखेगा। भारत के किस राज्य में सबसे अधिक लिग्नाइट कोयला पाया जाता है या मिलता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। भूरा कोयले के नाम से किसको जानते हैं? लिग्नाइट को ही जानते होंगे, है भाई? भूरे कोयले के नाम से हम किसको जानते हैं? यहाँ पर लिग्नाइट को ही जानते होंगे मेरे हिसाब से, तो बताना भाई एक बार सही बात है या गलत है। भूरा कोयला किसे कहा जाता है? लिग्नाइट को ही कहा जाता होगा। और ये आपका कौन से नंबर पर आता है? तीसरे नंबर पर। तो भारत के किस राज्य में सबसे अधिक लिग्नाइट कोयला मिलता है? तो सभी बच्चे लिखेगा ऑप्शन नंबर तीन, तमिलनाडु के अंदर लिग्नाइट कोयला क्या होता है? सबसे अधिक होता है। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। आपका फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर तीन करेक्ट आंसर हो जाएगा। लिग्नाइट कोयला सबसे अधिक कहां पर पाया जाता है? तमिलनाडु में पाया जाता है, सभी बच्चे याद रखेगा। अगले क्वेश्चन पर ध्यान देंगे, ऑक्सीजन एवं नाइट्रोजन दोनों मिलकर कितने प्रतिशत मात्रा हवा में मौजूद है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यहां पर फ्रेंड्स आपका जब ये माना, यहाँ पर हमें पता है कि भाई आपकी एटमॉस्फेयर के अंदर नाइट्रोजन भी पाई जाती है, एटमॉस्फेयर के अंदर ऑक्सीजन भी पाई जाती है, एटमॉस्फेयर के अंदर कार्बन भी पाया जाता है, एटमॉस्फेयर के अंदर आपकी फ्रेंड्स यहाँ पर आर्गन भी पाई जाती है। तो आपको फ्रेंड्स यहाँ पर बताना है कि ऑक्सीजन एवं नाइट्रोजन को जब दोनों को आपस में मिलाते हैं, उनके परसेंटेज को नाइट्रोजन प्लस में हम जब क्या करते हैं, ऑक्सीजन करते हैं, तो इनका टोटल ओवरऑल परसेंटेज कितना बनता है आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो यहाँ पर आपकी नाइट्रोजन कितनी होती है, 78% है ना, नाइट्रोजन कितनी होती है, 78% होती है, ऑक्सीजन कितनी होती है, 21% होती है, दोनों को जोड़ा तो कितनी होगी, 99% होगी। अरे मेरे भाई ये कहने लग रहे हैं मैडम 80% है, 78% तो अकेली ऑक्सीजन ही है ना, ये नाइट्रोजन ही है 78% तो। इसके बाद में आपका फ्रेंड्स यहाँ पर 21% ऑक्सीजन है, दोनों को मिला दिया 99% होगी। देखिए किसे कितने जबरदस्त जबरदस्त तरीके से जोड़ करने लग रहे हैं, कोई 80 बताने लग रहा है, कोई पिचा-, 95 बताने लग रहा है, कोई 90 बताने लग रहे हैं। अरे ओ हमारे देश के रामानुजो डट जाओ। परसेंटेज का पता है ना कि नाइट्रोजन कितनी है और ऑक्सीजन कितनी है, दोनों को जोड़ना ही तो है। 21 को 78 में जोड़ोगे 99% आ जाएगा आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4, ठीक है ना। ऐसे ऐसे कलाकार बैठे हैं, बस क्या कहें। तुम्हारा लीलावती जो पुस्तक है ना गणित की, उसमें तुम्हारा नाम होना चाहिए था, पर, पर क्या करें उस टाइम पर तुम पैदा नहीं हुए, वरना तुम्हारा नाम लिखना था उसके अंदर। तो अगले क्वेश्चन पर ध्यान दीजिए, मतलब हर चीज लिखी हुई है और तुक्के मारने पे क्यों भाई, तुक्का क्यों मार रहे हो मेरे को ये बता दो ना। हर चीज तुम्हें लिख के दे रखी है कि ऑक्सीजन भाई इतने परसेंट है, नाइट्रोजन आपकी इतनी प्रतिशत है, दोनों को मिलाकर हवा में कितनी मौजूद है। फिर उनका मैडम तुक्के मार रहे हैं। अरे तुक्के मारने के भी क्वेश्चन होते हैं, उन पे मार लो, इस पे तुक्के लगेंगे तुम्हारे। अगले क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वारा पहली बार पूर्ण स्वराज्य की मांग कहाँ के अधिवेशन में की गई थी? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पहली बार है जो पूर्ण स्वराज्य की मांग की थी वो कहां पर की थी? आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, पूर्ण स्वराज्य की जो मांग हुई थी आपकी बेटा कब हुई थी? 1929 के अंदर, जो लाहौर अधिवेशन, यहाँ पर कौन सा लाहौर अधिवेशन हुआ था उसके अंदर। तो आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर 4 करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका फ्रेंड्स। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वारा पहली बार पूर्ण स्वराज्य की मांग किस अधिवेशन में रखी गई? आपका फ्रेंड्स यहाँ पर लाहौर अधिवेशन 1929 के अंदर रखी गई। 1930 में पहली बार उन्होंने अपना पूर्ण स्वराज्य बनाया था, ठीक है ना। तो पजल मत होना आपका फ्रेंड्स, यहाँ पर दो तरह के क्वेश्चन हैं, ठीक है ना। यहाँ पर आपके जो क्वेश्चन हैं वो दो तरह के हैं, ऐसे हैं कि भारतीय राष्ट्रीय पहली बार स्वराज्य शब्द का प्रयोग कब किया गया। तुम जो पजल होने लगे ना कोलकाता के साथ, जो तुम भाग रहे हो वो भाग कैसे रहे हो, मेरी बात को सुनो।
स्वराज्य शब्द का पहली बार प्रयोग कब हुआ? 1906 के अधिवेशन में। पूर्ण स्वराज्य शब्द का प्रयोग पहली बार कब हुआ? 1916 के अधिवेशन में। पूर्ण स्वराज्य की पहली बार मांग कब की गई? उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में। और पहली बार यहाँ पर पूर्ण स्वराज्य दिवस मनाया कब गया? 26 जनवरी 1930। चार यहाँ पर पांच क्वेश्चन है, लेकिन पांच क्वेश्चनों में हर क्वेश्चन की अलग डेफिनेशन है और अलग आंसर है। बात समझ में आ गई, ठीक है ना। पहली बार पूर्ण स्वराज्य शब्द का प्रयोग पहली बार कब हुआ? आपका 1906 में हुआ, ठीक है। पूर्ण स्वराज्य शब्द का प्रयोग पहली बार कब किया गया? पूर्ण स्वराज्य शब्द का पहली बार प्रयोग किया गया कलकत्ता अधिवेशन 1916 में। पहली बार पूर्ण स्वराज्य की मांग कब की गई? उन्नीस सौ उनतीस में। पहली बार स्वराज्य दिवस, पूर्ण स्वराज्य दिवस कब मनाया गया? 26 जनवरी 1930 को मनाया गया, ठीक है। बात समझ में आ गई? क्या आपको कॉन्सेप्ट क्लियर है? इज इट क्लियर कि किस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? यस बेटे, अरे ओ जल्दबाजी, ऐसी जल्दबाजी ना करो, ठीक है ना, वरना वो जैसे हम लोग जब कॉलेज में जाते थे ना तो साइड से लड़के क्या करते हैं, ऐसे सपाट करके निकालते उस मोटरसाइकिल को, और हम ये कहते हैं कि आगे से ना सड़क के ऊपर चिपा मिलेगा, खुरपे से उतारेंगे तो भी नहीं उतरा मिलेगा। और बाय the chance कदे कदे ना ऐसे निकम्मे होते, इतनी तेज लेके जाते, सुबह सुबह वैसे भी व्हीकल ज्यादा होते, आगे कहीं ना कहीं फूटे टूटे मिलते, वही काम तुम करने लग रहे हो। तो ऐसी जल्दबाजी किस काम की जिसमें तुम्हारी चार पांच हड्डियां टूट जाएं, दो चार महीने तुम्हें एक्सीडेंट हुए को तुम्हें अस्पताल में पड़ा रहना पड़े। भाई इतनी जल्दबाजी मत करो, आराम से तसल्ली से पढ़ लो। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर अगले क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा कि भारत के किस क्षेत्र में सबसे कम वर्षा होती है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। और तुम भी यही करते हो, पूरे हीरा हीरोगिरी तो पूरी दिखाते हो, सुबह सुबह यहाँ पे कॉलेज वगैरह में जाते हैं तो लड़की वगैरह चलती साइड से निकल जाए तो उसके पास से तो सटाक करके निकालनी निकालनी है ना। तो ऐसी जल्दबाजी क्वेश्चनों में मत करो। आपका बेटा भारत के किस क्षेत्र में सबसे कम वर्षा होती है? तो जब भारत के सबसे ज्यादा वर्षा की बात की जाए कि भारत में सबसे ज्यादा वर्षा कहां पर होती है, तो मानसिन राम में होती है। मानसी यहाँ पर क्या, मानसिन मानसिन राम में क्या होती है बेटा, सबसे ज्यादा वर्षा होती है। और जब कम वर्षा की बात की जाए ना तो वो कहां पर होती है, लेह। जब कम वर्षा की बात आती है तो वो कहां पर होती है, लेह में। ऑप्शन नंबर दो राइट आंसर हो जाएगा आपका बेटा, ऑप्शन नंबर दो। नेक्स्ट बेटे आपसे क्या पूछा गया है यहां पर फ्रेंड्स, आपका क्वेश्चन है बेगम अख्तियार का संबंध किस क्षेत्र से है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। बेगम अख्तियार का संबंध किस क्षेत्र से है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यहां पर बेटा जल्दबाजी वही कहते हैं ना, ना तो आपके एग्जाम के लिए अच्छी, ना ही जल्दबाजी हमारे लिए क्या, जब हम ऑटोमोबाइल्स का प्रयोग कर रहे हैं उस टाइम अच्छी, ठीक है। यहाँ पर बच्चे जल्दीबाजी के चक्कर में अपनी मोटरसाइकिल है, बाइक से उनका स्पीड तो बढ़ा लेते हैं, लेकिन उन्हें ये नहीं पता होता यदि तुम्हें थोड़ी सी खरोच भी लगती है ना तो तुमसे ज़्यादा तो यहाँ पर बेटा क्या है, माँ बाप को दिक्कत होती है, ठीक है। एक सेकंड का समय लगता है, यहाँ पर किस्मत अच्छी हो तो एक्सीडेंट होते होते बच जाए और उस एक्सीडेंट के अंदर हमारी मौत भी हो सकती है। तो ऐसे काम ना करें, आराम से चलाएं, ठीक है ना। बेगम अख्तियार बेटा, बेगम अख्तियार का संबंध किस क्षेत्र से है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, गायन क्षेत्र से आपका फ्रेंड्स गायन करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। कंप्यूटर का आईसी चिप किसका बना होता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। कंप्यूटर के अंदर क्या होती है बेटा, एक आईसी चिप होती है, वो आईसी चिप किसकी बनी होती है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। सभी बच्चे ध्यान से क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा। तो आपका फ्रेंड्स आईसी जो चिप होती है वो होती है इंटीग्रेटेड सर्किट, ठीक है ना। आईसी क्या होती है? इंटीग्रेटेड सर्किट होती है और वो किसकी बनी होती है? सिलिकॉन की बनी होती है। आपका फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर तीन, यहाँ पर अर्धचालक, ठीक है ना। सिलिकॉन क्या होते हैं? अर्धचालक होती है और जिसकी क्या बनाई जाती है यहाँ पर बेटा, सिलिकॉन की बनाई जाती है आईसी चिप कंप्यूटर की। ऑप्शन नंबर तीन राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक थे ए ओ ह्यूम। इसने बेटा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना जरूर की, लेकिन ये कभी भी उसका अध्यक्ष नहीं बना, इस बात को भी याद रखेगा। प्रथम बौद्ध संगति किसके शासनकाल में हुई? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यस बेटे, ध्यान से क्वेश्चन का आंसर करें, क्या होगा इसका राइट आंसर? बहुत ही बेहतरीन गजब का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। प्रथम बौद्ध संगति किसके शासनकाल में हुई? आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, अजातशत्रु के शासनकाल में, है ना। अजातशत्रु के शासनकाल में क्या हुई थी बेटा? प्रथम बौद्ध संगति हुई थी, सभी बच्चे याद रखेगा। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, अजातशत्रु। अब जब तुमसे पूछा जाए कि यहाँ पर फ्रेंड्स ये कहां पर हुई थी, तो राजगृह में हुई थी, है ना। यदि आपसे पूछा जाए ये कहां पर हुई थी, तो आपकी फ्रेंड्स राजगृह में हुई थी, सही बात है। इसके बाद में आपका फ्रेंड्स कब हुई थी? चार सौ तिरासी में हुई थी। और इसके अध्यक्ष कौन थे? महाकश्यप थे, ठीक है ना। इसके अध्यक्ष की जब बात की जाएगी तो आपका फ्रेंड्स कौन हो जाएगी? महाकश्यप। दूसरी किसके में हुई? राजा का, यहाँ पर कालशोक के में हुई। तीसरे नंबर की किसके में हुई? आपकी फ्रेंड्स अशोक के शासनकाल में। और चौथी किसके शासनकाल में हुई? कनिष्क के शासनकाल में। तो ऑप्शन नंबर चार करेक्ट आंसर हो जाएगा, सभी बच्चे याद रखेगा। नेक्स्ट बेटे आपसे पूछा गया चंद्र ग्रहण किस दिन घटित होता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। चंद्र ग्रहण किस दिन घटित होता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। सभी बच्चे ध्यान से क्वेश्चन का आंसर करें, क्या होगा इसका राइट आंसर? बहुत ही बेहतरीन जबरदस्त क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, बहुत अच्छी आपकी तैयारी है। चंद्र ग्रहण बेटा किस दिन घटित होता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, पूर्णिमा को, ठीक है ना। पूर्णिमा के दिन क्या होता है बेटा? चंद्र ग्रहण। और अमावस्या के दिन क्या होता है? सूर्य ग्रहण, ठीक है ना। अमावस्या के दिन आपका सूर्य ग्रहण होता है। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, ठीक है ना? ऑप्शन नंबर दो राइट आंसर हो जाएगा, सभी बच्चे याद रखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा आपसे क्या पूछा गया है? आपसे पूछा गया है कि स्तन्य स्त्रवण आपका बेटा यानी कि लैक्टेशन, जब यहाँ पर माता के जो क्या होते हैं, यहाँ पर ब्रेस्ट होती है और उससे बच्चे के लिए दूध का क्या संचार होना स्टार्ट होता है, क्या होना स्टार्ट होता है? संचार होना स्टार्ट होता है। तो उस टाइम पर आपको बेटा बताना है कि स्तन्य स्त्रवण यानी लैक्टेशन हार्मोन का स्राव कहां से होता है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यहाँ पर लैक्टेशन हार्मोन है उसका स्राव कहां से होता है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो आपका बेटा करेक्ट आंसर हो जाएगा स्तन ग्रंथियों से होता है। किससे होता है? स्तन ग्रंथियों से होता है। आपका फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर एक सभी बच्चे याद रखेगा। नेक्स्ट आपसे पूछा गया है पीयूष ग्रंथि में कहां अवस्थित होती है, आपको बेटा इसके बारे में बताना है। पीयूष ग्रंथि शरीर में कहां अवस्थित होती है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो पीयूष ग्रंथि कहां पर होती है? मस्तिष्क के नीचे होती है। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। इसके बाद में गले में कौन सी ग्रंथि होती है? आपकी बेटा थायराइड ग्रंथि। गले में कौन सी ग्रंथि होती है? थायराइड ग्रंथि होती है, ठीक है ना, थायराइड, ठीक है ना। थायराइड ग्रंथि कहां पर होती है? आपकी बेटा गले में होती है। उदर के अंदर आपका बेटा यहाँ पर क्या होती है? अग्नाशय। अग्नाशय कहां पर होता है आपका फ्रेंड्स? यहाँ पर उदर के अंदर पाया जाता है। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, यहाँ पर मस्तिष्क के नीचे क्या पाई जाती है? पीयूष ग्रंथि पाई जाती है। ऑप्शन नंबर दो राइट आंसर हो जाएगा। ध्यानचंद हॉकी स्टेडियम कहां पर स्थित है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। ध्यानचंद हॉकी स्टेडियम कहां पर स्थित है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। सभी बच्चे ध्यान से क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा, क्या होगा इसका राइट आंसर। जो भी फ्रेंड्स हमारे सेशन में नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। और आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, लखनऊ। ध्यानचंद हॉकी स्टेडियम कहां पर स्थित है? लखनऊ में स्थित है। लखनऊ कहां पर है? उत्तर प्रदेश के अंदर स्थित है। और आपका फ्रेंड्स उत्तर प्रदेश के लखनऊ को क्या कहा जाता है? नवाबों का शहर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? नवाबों का शहर कहा जाता है। आप बेटा इस बात को भी याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर आपका फ्रेंड्स क्या हो जाएगा? दो करेक्ट आंसर हो जाएगा। सभी बच्चे याद। नेक्स्ट आपसे बेटा क्या पूछा गया आपको फ्रेंड्स यहां पर बताना है कि निम्न जब भारत स्वतंत्र हुआ उस टाइम पर ब्रिटेन में किस पार्टी की सरकार थी, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जिस टाइम पर भारत आजाद हुआ है उस टाइम पर ब्रिटेन में किस पार्टी की सरकार थी, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यहाँ पर सभी बच्चे याद रखेंगे प्रतिदिन शाम को सात तीस पर रहेगी आपकी बेटा Gk की क्लास, साढ़े नौ बजे रहेगी आपकी फ्रेंड्स यहाँ पर रीजनिंग की क्लास, सुबह साढ़े छह बजे रहेगी आपकी Gk की क्लास और दो बजे सभी बच्चे Gk की क्लास के लिए तैयार रहेंगे। कोई भी बच्चा क्लास को मिस ना करे। सुबह से शाम तक की सभी क्लासेस आपके हर एक कॉम्पिटिशन एग्जाम के लिए जरूरी है, चाहे फ्रेंड्स आप किसी भी सेंटर या स्टेट के एग्जाम की तैयारी क्यों ना कर रहे हो। और जब भारत स्वतंत्र हुआ था उस टाइम पर ब्रिटेन में बेटा लेबर पार्टी की सरकार थी, ऑप्शन नंबर एक।
जापान को पहले किस नाम से जाना जाता था? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जापान को पहले किस नाम से जाना जाता था? तो जापान को पहले जानते थे किसके नाम से? निप्पन के नाम से। आपका फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर तीन, निप्पन करेक्ट आंसर हो जाएगा। उगते सूर्य का देश किसे कहा जाता है? तो उगते हुए सूर्य का देश कहा जाता है आपका फ्रेंड्स यहाँ पर जापान को, ठीक है ना। सबसे ज्यादा मेहनती लोग कहाँ के हैं? तो सबसे ज्यादा मेहनती लोग भी आपके फ्रेंड्स हैं जापान के, ठीक है ना। मेहनती लोग भी सबसे ज्यादा कहाँ के हैं? जापान के हैं। इसके साथ ही सबसे ज्यादा नौ संचालकों का निर्माण, किसका निर्माण? नौ संचालकों का निर्माण भी सबसे ज्यादा कहाँ पर होता है? आपका फ्रेंड्स यहाँ पर जापान में होता है। नौ संचालकों का निर्माण भी सबसे ज्यादा कहाँ पर होता है? जापान के अंदर होता है। इस बात को भी याद रखिएगा। भारत में पंचायती राज अधिनियम कब लागू किया गया? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। भारत में पंचायती राज अधिनियम कब लागू किया गया? तो भारत में पंचायती राज अधिनियम को लागू किया गया था आपका फ्रेंड्स 24 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को। सभी बच्चे याद रखेगा ऑप्शन नंबर दो। सती प्रथा को रोकने वाला प्रथम मुस्लिम शासक कौन सा, यहाँ पर क्या मुगल शासक कौन था? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। सती प्रथा को रोकने का प्रयास करने वाला प्रथम मुगल सम्राट कौन था? आपका फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर एक अकबर। अकबर के द्वारा सबसे पहले सती प्रथा पर रोक लगाई गई थी। आपका फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा। I dare किनकी आत्मकथा है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो I dare आत्मकथा है किसकी? यहाँ पर किरण बेदी की। ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा। सबसे कम वन किस राज्य में पाए जाते हैं? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो सबसे कम वन यहाँ पर क्या वन क्षेत्र की जब बात की जाती है तो सबसे कम वन क्षेत्र कहाँ पर पाए जाते हैं? हरियाणा के अंदर पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर चार करेक्ट आंसर हो जाएगा। सभी बच्चे याद रखेगा हरियाणा के अंदर सबसे कम वन क्षेत्र। इसके साथ ही बासमती चावल जो बेटा क्या किया जाता है, भारत से सबसे अधिक निर्यात किया जाता है। बासमती चावल का सबसे अधिक उत्पादन कहाँ पर होता है? हरियाणा के अंदर होता है। ऑप्शन नंबर चार करेक्ट आंसर हो जाएगा। मालप्रभा परियोजना कहाँ स्थित है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। मालप्रभा परियोजना कहाँ स्थित है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। सभी बच्चे ध्यान से क्वेश्चन का आंसर करें, क्या होगा इसका राइट आंसर? बिल्कुल नहीं है live class, ठीक है ना। दो घंटे के आसपास मेरे को क्लास लेते हो जाएंगे भाई, मेरी कोई live class नहीं है, ठीक है। रिकॉर्डेड क्लास चलने लग रही है, आराम कीजिए आप, ठीक है। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर क्वेश्चन क्या है कि मालप्रभा परियोजना कहाँ स्थित है? आपका राइट आंसर हो जाएगा 90 का ऑप्शन नंबर एक कर्नाटक में। कहां पर स्थित है? कर्नाटक के अंदर स्थित है। आप बेटा याद रखिएगा ऑप्शन नंबर एक कर्नाटक, ठीक है ना। आपका कर्नाटक करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे भाई चलो मेरे को ये बता दो कि ये कई बच्चे कहते हैं ना कि मैडम मैं Live नहीं है, रिकॉर्डेड क्लास है, तुम्हें पता क्या चलता है कि live class में क्या होता है? एक बात बताओ, live class में ऐसा क्या होता है, रिकॉर्डेड क्लास में ऐसा क्या होता है? रिकॉर्डेड क्लास में मतलब मैं बोलना बंद कर देती हूँ, है भाई। ला, एग्जाम की तैयारी कम हो जाती है क्या? जो ये कहते हैं कि ये रिकॉर्डेड क्लास है, ये live class है, तो भाई ऐसा होता है रिकॉर्डेड क्लास के अंदर तो तुम्हें क्वेश्चन ना दिखाई देते हो, live class के अंदर तुम्हें क्वेश्चन दिखाई देने लग जाते हो। कुछ तो ऐसा होता होगा, है ना, कुछ तो फर्क होता ही होगा। मेरे को ये समझ में नहीं आया आज तक क्या फर्क है। यस बेटे, कैनन ने कैनान शब्द किस खेल से संबंधित है? तो सभी बच्चे याद रखिएगा 91 का ऑप्शन नंबर एक। यहाँ पर स्नूकर, यहाँ पर क्या स्कूनर से क्या संबंधित है? कैनान जो शब्द है संबंधित है, ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा। पागल बादशाह के नाम से बेटा किसे जाना जाता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यस बेटे आंसर कीजिएगा कि यहाँ पर बा, पागल बादशाह के नाम से किसे जाना जाता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। अच्छा अच्छा फील होता है <laughs> मतलब हद है तुम्हारे आगे भी। अरे और निकम्मो। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर 92 का ऑप्शन नंबर तीन, मोहम्मद बिन तुगलक, जिसको हम क्या कहते हैं, पागल बादशाह के नाम से जानते हैं। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, जिसने अपनी राजधानी, तुम्हारे फीलिंग के चक्कर में ना तुम लोगों का एग्जाम मेरे हिसाब से पता नहीं क्लियर होगा या नहीं होगा, पर तुम मेरे को जरूर मार देना एक दिन, ठीक है। तुम्हारी ये फीलिंग के चक्कर में क्यों दो दो घंटे की क्लास ले लेते हैं आके, तुम्हारा तो एक सेकंड लगता है, ओ रिकॉर्डेड क्लास है, रिकॉर्डेड क्लास है तुम्हारे, मेरे दो घंटे वो जो तुम यहाँ पे खड़े होके पढ़ा दिया वो गया पानी में, है ना भाई। मेरा एक छोटा सा बच्चा है, उसको जी कोई बात नहीं यार, उसकी अभी बिना माँ का मत करो उसको, ठीक है। तुम्हारा तो सिलेक्शन होगा या नहीं होगा तो मैं नहीं कराऊंगी तो कोई और करा देगा भाई, उसको दूसरी माँ कहाँ से मिलेगी। हो सकता है तुम्हारे सर को दूसरी वाइफ मिल सकता है क्योंकि नौकरी लगे हुए हैं, ठीक है, लेकिन मेरे बेटे को माँ नहीं मिलेगी दूसरी। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, इसने अपनी राजधानी को बेटा दिल्ली से कहां पर लेकर चला गया था, ये दौलताबाद में, ठीक है ना। दिल्ली से दौलताबाद कौन ले गया, यहाँ पर फ्रेंड्स मोहम्मद बिन तुगलक ले गया था, ठीक है। तो आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, मोहम्मद बिन तुगलक करेक्ट आंसर हो जाएगा, जिसको पागल बादशाह कहा जाता था। भारत के संघ शासित प्रदेशों की कुल संख्या कितनी है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। भारत में संघ शासित प्रदेशों की कुल संख्या कितनी है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपका राइट आंसर हो जाएगा आठ। यहाँ पर बेटा संघ शासित प्रदेश है, सभी बच्चे याद रखेगा। ये आपका जब 2019 के अंदर बेटा कश्मीर से क्या हटाया गया है, यहाँ पर जो 370 की धारा हटाई गई उसके बाद में कश्मीर को केंद्र शासित प्रदेशों में इंक्लूड कर दिया गया। अब भारत के अंदर क्या है, 28 राज्य हैं और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं, ठीक है ना। 28 राज्य और 8 क्या है, केंद्र शासित प्रदेश है, इस बात को भी याद रखिएगा। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। नेक्स्ट आपसे पूछा बेटा सिखवाद का पतन किस सदी से हुआ, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। सिखवाद का पतन किस शताब्दी से हुआ या किस सदी से हुआ, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, सिखवाद का जो पतन है वो पंद्रहवीं सदी से हुआ था, आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन।
नेक्स्ट आपसे पूछा गया है कि दिल्ली सल्तनत के तहत कुल कितने राजवंशों ने शासन किया, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा, very very most important question आपकी स्क्रीन पर है, सभी बच्चे गौर से देखेगा कि दिल्ली सल्तनत के तहत कुल कितने राजवंशों ने शासन किया। यस बेटे, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, ध्यान से क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा, क्या होगा इसका राइट आंसर? तो आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, 95 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, पांच, है ना। पांच राजवंश थे जिन्होंने क्या किया था, दिल्ली सल्तनत के तहत शासन किया था भारत के अंदर। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर पहला कौन सा हो जाएगा, गुलाम वंश। पहला कौन सा है आपका, गुलाम वंश, ठीक है। गुलाम वंश ने कब से शासन स्टार्ट किया, 1206 से लेकर 1290 तक शासन किया, है ना। 1206 से लेकर कब तक किया, 1290 तक किया। खिलजी वंश दूसरे नंबर पर आया। खिलजी वंश ने शासन कब स्टार्ट किया, 1290 में स्टार्ट किया। आपका फ्रेंड्स 1290 से लेकर उसने शासन कब तक किया, 1320 तक किया, है ना। उसने कब तक शासन किया, 1320 तक शासन किया। फिर कौन आया बेटा, तुगलक वंश आया। फिर कौन सा वंश आया, तुगलक वंश आया। तुगलक वंश ने अपना शासन कब स्टार्ट किया, 1320 में स्टार्ट किया। 1320 से लेकर उसने शासन कब तक किया, 1414 तक किया, सही बात है। इसके बाद में फिर 1414 में कौन सा वंश आ गया, सैयद वंश आ गया। 1414 में कौन सा वंश आ गया, सैयद वंश आ गया। सैयद वंश ने कब से शासन स्टार्ट किया, 1414 से स्टार्ट किया, है ना। 1414 से लेकर इसने शासन कब तक किया, यहाँ पर 1414 में इसने अपना शासन स्टार्ट किया और चौदह सौ इक्यावन तक शासन किया, ठीक है। इसके बाद में फिर बेटा आपका चौदह सौ इक्यावन में कौन सा वंश आ गया, लोधी वंश आ गया। और लोधी वंश ने कब से शासन स्टार्ट किया, चौदह सौ इक्यावन से स्टार्ट किया और कब तक चला, पंद्रह सौ छब्बीस तक चला। कब तक चला, पंद्रह सौ छब्बीस तक। तो ये पांच यहाँ पर क्या थे आपका फ्रेंड्स, यहाँ पर क्या, यहाँ पर ये जो पांच राज्य थे, यहाँ पर वंश थे जिन्होंने क्या किया था, दिल्ली सल्तनत के तहत शासन किया। पहला यदि दिल्ली सल्तनत का शासक पूछा जाए तो कुतुबुद्दीन ऐबक, और लास्ट पूछा जाए तो कौन हो जाएगा, इब्राहिम लोदी। क्योंकि 1206 में यहाँ पर गुलाम वंश की स्थापना किसने की, कुतुबुद्दीन ऐबक ने। और यहाँ पर फ्रेंड्स यहाँ पर जो क्या उनसा था, पानीपत की पहली लड़ाई, उसके बाद में क्या हो गया, दिल्ली सल्तनत समाप्त हुआ और मुगल शासन स्टार्ट हो गया। इसके अंदर से आपका एक दो क्वेश्चन फंस जाते हैं, ठीक है ना। कृष्णदेव राय किसके समकालीन थे, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। कृष्णदेव राय किसके समकालीन थे, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यहाँ पर फ्रेंड्स आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, 96 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका फ्रेंड्स किसके समकालीन थे, बाबर के समकालीन ना। बाबर के समकालीन कौन था, कृष्णदेव राय थे। आपका फ्रेंड्स ये किस नगर के शासक थे, विजयनगर साम्राज्य के। किस नगर के यहाँ पर साम्राज्य के शासक थे, विजयनगर साम्राज्य के शासक थे। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। नेक्स्ट बेटे आपसे क्या पूछा गया है कि भारत में अद्वैतवाद, अद्वैतवाद का सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। भारत में अद्वैतवाद का जो सिद्धांत है किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो सभी बच्चे याद रखेगा ऑप्शन नंबर क्या। यहाँ पर फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर तीन शंकराचार्य करेक्ट आंसर हो जाएगा, सभी बच्चे याद रखेगा। बेटा ये अब है ना, यहाँ पे इतनी सेटिंग जो ये चैट बॉक्स में चलती रहती है, अब तो ये क्या वादा करते हैं कि तुम जो कहो तो मैं चांद तोड़े तो, तारे तोड़ लाऊं, ठीक है ना। बाय the chance यहाँ पर अब सेटिंगों की बातें आपस में होती रहती है, ठीक है, नजदीक नजदीक कहीं सेटिंग सेटिंग हो जाए तो वो कहेगी बारह बजे जानू मेरा तो है ना क्या समोसे खाने का दिल कर रहा है, तो भाई साहब अब तो ये क्या करेंगे, यहाँ पर हलवाई की दुकान तक जा, घर तक जाकर उस हलवाई को उठा के रात को बारह बजे समोसे बना के इनको खिला सकते हैं, ठीक है। लेकिन शादी हो जाएगी ना, यदि बाय the chance इनकी शादी होगी, शादी होने के एक दो साल बाद में वो बारह बजे कहेगी ना कि मेरे को तो समोसे खाने का मन, अरे पागल औरत सो जा, तेरे को रात को बारह बजे समोसे चाहिए, मुझे सुबह उठ के ड्यूटी भी जाना है। तो यहाँ पे ये जो सेटिंग वेटिंग है ना, ये ज्यादा दिन की नहीं है। भगवान करे तुम्हारी आपस में शादी हो जाए और फिर ये कहो कि मैंने, मेरे मती मारी गई थी, मेरा उस दिन दिन पागल था कि मैंने तुम्हारी क्या की, ये फ्रेंडशिप, अ, अ, फ्रेंडशिप है उसको एक्सेप्ट कर लिया, कैसा नालायक आदमी मेरे पाले पड़ गया। वो कहेगा ये नालायक औरत मेरे कहाँ से पाले पड़ेगी, ठीक है ना। तो ये ज्यादा दिन की नहीं है। आपका फ्रेंड्स लोधी वंश का अंतिम शासक कौन था? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इब्राहिम लोधी। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, सभी बच्चे याद रखिएगा। रुपया नाम का सिक्का भारत में सर्वप्रथम किसके शासन काल में डाला गया था? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। रुपया नाम का जो सिक्का है भारत में किसके शासन काल में डाला गया था? तो आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, 99 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन शेरशाह सूरी। आपका बेटा ऑप्शन नंबर तीन राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना।
टाइम वेस्ट ना करो, टाइम बहुत कम है।
वाटर पोलो के प्रत्येक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में, मेरे को ना ये बच्चे बड़े बेहतरीन लगते हैं जो एग्जाम पे है ना, जब फार्म भर लेंगे, सारे काम हो जाएंगे, पेपर के जब दो चार दिन बचेंगे ना या दस दिन पंद्रह दिन बच जाएंगे, उस टाइम पे कमेंट आके कि मैडम एक्स्ट्रा बातें नहीं करनी, टाइम बहुत कम बचा हुआ है, हमारा टाइम वेस्ट मत करो। अरे महान आत्माओं, अब तक कम कहाँ पर थी, ठीक है ना। अब तक कौन से वैकुंठ धाम पर आप लोग मतलब अपना, अ, जो डेरा है उसको जमा कर बैठे हुए थे, कौन सा ऐसा तीर्थ स्थान था जहां पर आप लोग साधना कर रहे थे, कहाँ थे भाई अब तक जो आप पधार गए? मैडम टाइम वेस्ट ना करो, मैडम तो चार महीने से पढ़ाने लग रही थी, तब कहाँ थे तुम लोग? आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, वाटर पोलो में सात खिलाड़ी होते हैं। आपका जिम्नास्टिक में कितने होते हैं? आठ खिलाड़ी, ठीक है ना। जिम्नास्टिक में कितने होते हैं आपका फ्रेंड्स यहाँ पर आठ खिलाड़ी, ठीक है, इस बात को याद रखिएगा। यहाँ पर बेटा बास्केटबॉल में कितने यहाँ पर हैं, वॉलीबॉल में आपके बेटा कितने होते हैं, पांच खिलाड़ी होते हैं, और बास्केटबॉल में छह खिलाड़ी होते हैं, ठीक है ना। इनको थोड़ा सा देख लेना, इनमें पजल है, इनको रहने दो भाई, मेरे को ध्यान नहीं है, मैं नहीं लिखूंगी क्योंकि बाय the chance पांच और छह में इसमें थोड़ा सा मेरे को कंफ्यूजन है, इसको क्लियर कर दो एक बार। बास्केटबॉल और वॉलीबॉल में कितने खिलाड़ी हैं एक बार ये क्लियर करो। क्रिकेट पिच की लंबाई कितनी होती है आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। क्रिकेट पिच की लंबाई कितनी होती है आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यस बेटे ध्यान से क्वेश्चन का आंसर करें, क्या होगा इसका?
ठीक है ना, सही था आपका बेटा। बास्केटबॉल में कितने होते हैं? पांच खिलाड़ी होते हैं, ठीक है, और वॉलीबॉल में छह खिलाड़ी होते हैं। वॉलीबॉल में कितने होते हैं बेटा? छह खिलाड़ी होते हैं। बास्केटबॉल में आपके पांच खिलाड़ी होते हैं, इस बात को याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर आपका बेटा तीन करेक्ट आंसर हो जाएगा सात। क्रिकेट पिच की लंबाई कितनी होती है? तो आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा क्रिकेट पिच की लंबाई होती है ऑप्शन नंबर एक, बीस पॉइंट एक दो मीटर होती है। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, क्योंकि इन दोनों के नाम क्या है, एक जैसे ही है, बास्केटबॉल और वॉलीबॉल, इनमें पजल होने हुए बिना रहेंगे नहीं। तो इस चीज को बेटा आप थोड़ा सा ध्यान से पढ़ के जाना, ठीक है ना। ये जो आप लोग क्या है, इस चीज को थोड़ा सा ध्यान से पढ़ के जाना, क्योंकि इसके अंदर आपका क्या है, पजल हुए बिना रहा नहीं जाता, ठीक है। आपका फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखेगा कि अकबर के दरबार में सबसे प्रसिद्ध हिंदी कवि कौन था? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। अकबर के दरबार में सबसे प्रसिद्ध हिंदी कवि कौन था? तो अब्दुल रहीम खाने खाना क्या थे? अब्दुल के दरबार में, यहाँ पर बेटा अकबर के दरबार में सबसे ज्यादा प्रसिद्ध हिंदी कवि था। और ये क्या था, इसका संरक्षक था ना, उस संरक्षक का बेटा ये पुत्र था, ठीक है। सलीमा बेगम और ये जो इसका संरक्षक था बैरम खान, उन दोनों का बेटा था अब्दुल रहीम खाने खाना। जब बैरम खान की मृत्यु हो गई थी उसके बाद में यहाँ पर क्या है, अकबर ने सलीमा बेगम है उसको अपनी पत्नी के रूप में स्वीकार कर लिया था, बेगम के रूप में, और उनका पुत्र था ये अब्दुल रहीम खाने खाना। ऑप्शन नंबर दो राइट आंसर हो जाएगा। यूएसए का राष्ट्रीय खेल क्या है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यूएसए का राष्ट्रीय खेल क्या है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जो भी फ्रेंड्स आज सेशन में पहले बनाए, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि फ्रेंड्स आपके पास सभी क्लासेस का नोटिफिकेशन वक्त पर पहुंच जाए। आप सभी बच्चे याद रखिएगा, प्रतिदिन शाम को पांच बजे रहेगी आपके फ्रेंड्स यहाँ पर हिंदी की क्लास, शाम को साढ़े सात बजे रहेगी आपके फ्रेंड्स यहाँ पर लूसेंट जीके की क्लास, साढ़े नौ बजे रहेगी आपके फ्रेंड्स यहाँ पर रीजनिंग की क्लास। तो जो भी बच्चे आज सेशन में पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। और यूएसए का राष्ट्रीय खेल क्या है? आपका फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर तीन baseball. Baseball correct answer हो जाएगा। तुम लोगों ने कभी वो नाटक देखा, डोरेमोन वाला नाटक जो आता था, जो छोटे बच्चे देखते हैं, सिंचैन है, उसके अंदर वो नोमि, नोबिता है और डोरेमोन है, वो यहाँ पर बेटा इंडिकेट हमेशा किसको करते हैं, बेसबॉल को इंडिकेट करते हैं खेलने के लिए। तो आपका फ्रेंड्स यहाँ पर यूएसए का राष्ट्रीय खेल भी क्या है, यहाँ पर यूएसए का राष्ट्रीय खेल भी बेसबॉल है। मानव शरीर का केंद्रक जो भूख, जल संतुलन, ताप नियंत्रण करता है, ये तो तुम लोगों को पता ही होगा, ठीक है ना, ये क्वेश्चन तो पता ही होगा। अरे सारे दिन यहाँ पर तुम लोग मुझे, ओ बेबी मुझे भूख नहीं लग रही है, मुझे प्यास नहीं लग रही है, जब तक आपसे ना मिलूं, तुमसे बातें ना करूं, तब तक तो पता है ना मेरा टाइम ही पास नहीं होता है, ठीक है ना। तो जो ये तुम्हें भूख लगती है, प्यास नहीं लगती है, तुम्हारा जो यहाँ पर क्या है, जब किसी घर वाले को ये पता चल जाए कि भाई साहब की सेटिंग है, वहां पे बैठ के पिज्जा खिला के लेके आए, तो तुम्हारी जो बॉडी का टेम्परेचर क्या होता है, एकदम से बढ़ना स्टार्ट होता है। तो ये जो मुझे नींद ना आए, मुझे चैन ना आए, जो ये सारे की सारी तुम्हारी कंडीशंस होती हैं वो किसके कारण होती है, हाइपोथैलेमस के कारण। और यदि किसी सुंदर लड़की की तरफ सात सेकंड से ज्यादा आप देख लेते हो, निहार लेते हो, तो उसके बाद में आपका हाइपोथैलेमस कहने लग जाता है, कि हाँ तेरे सपनों की परी यही है, ठीक है ना। और आठवीं सेकंड तुम अपने दोस्त यदि साथ में बैठा हो तो उसको कह ही देते हो भाई ये तेरी क्या है, भाभी है। तो आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। तो महारथियों, किसी लड़की को यदि निहारना हो तो छह सेकंड में क्या अपनी आंखें झपका लिया करो, वरना तुम लोगों को है ना यहाँ पर लवेरिया की प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी और जो लक्ष्य है उससे तुम भटक जाओगे। आपका बेटा मानव शरीर की सबसे बड़ी मिश्रित स्रावी ग्रंथि कौन सी है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यस बेटे ध्यान से क्वेश्चन का आंसर करें, क्या होगा इसका राइट आंसर। मानव शरीर की सबसे बड़ी मिश्रित है, कितने खुश हो रहे हैं, और क्वेश्चन पढ़ाने लग जाओ तो माथे में तोड़ी पड़ जाती है, कितनी कमाल की बात है ना। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, 105 का करेक्ट आंसर हो जाएगा तीन। अग्नाशय क्या है, मानव शरीर की सबसे बड़ी मिश्रित स्रावी ग्रंथि, यानी कि बेटा ये इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों के अंदर काउंट की जाती है। पौधे का विकास सबसे अधिक किस ऋतु में होता है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। पौधे का विकास सबसे अधिक किस ऋतु में होता है, तो आप बेटा याद रखिएगा पौधे का विकास ऑप्शन नंबर तीन, यहाँ पर वर्षा ऋतु में होता है, सभी बच्चे याद रखिएगा ऑप्शन नंबर तीन। अरे और निकम्मो, वो बात नहीं थी, उसमें क्वेश्चन समझाया था,
तुम्हें बात का ही नहीं पता।
तुम्हें ये ही नहीं पता चला कि उसमें तुम लोगों को चार क्वेश्चन याद करा दिए, और ये कह मैडम बात ना करो। यदि तुमसे पूछ लिया जाए भूख का केंद्र किसे, यहाँ पर किस किसे कहा जाता है, हाइपोथैलेमस को कहा जाता है, ठीक है। यहाँ पे तुम लोगों को तो ये लगता है मैडम तो वैसे हमें बात करने लग रही है। अरे नलायकों, तुम लोगों को चार क्वेश्चन याद करवा दिए। हमारी बॉडी के टेम्परेचर को कौन मेंटेन करता है, हाइपोथैलेमस मेंटेन करता है। हमारे शरीर में जो प्यास लगती है उसको मेंटेन कौन करता है, हाइपोथैलेमस करता है। हमारे शरीर में भूख लगती है उसको मेंटेन कौन करता है, हाइपोथैलेमस करता है। हमारे शरीर के टेम्परेचर को अप और डाउन लेके जाने का काम किसका, हाइपोथैलेमस का है। तुम्हें तो वो बात,
दिमाग में आते हैं वो एक
ये जो हम लोग किसी के प्रति अट्रैक्ट होते हैं तो उसके प्रति अट्रैक्ट करने का काम भी कौन करता है, हाइपोथैलेमस। हमारा पढ़ाई में मन नहीं लगता, तुम कहते हो ना हमारा पढ़ाई में मन नहीं लगता, दिल नहीं लगता है, तो ये जो विकृतियां तुम्हारे अंदर उत्पन्न होती वो भी हाइपोथैलेमस, ठीक है।
सही के ना
तुम लोगों को यहाँ पे जो बात समझाई गई वो ना समझ में आई, ये समझ में आया मैडम क्या बातें करने लग रही है। यही तो एजुकेशन है। तुमने,
जो चीजें रटवा रहे हैं ना उन्हीं के काम के होते हैं।
ठीक है ना, तुम लोगों को क्वेश्चन रटवा दे तो ठीक है, और तुम्हें मजाक के अंदर दस चीज सिखा दें उसको नहीं पकड़ते। अब यदि वो मजाक तुम्हें याद है ना तो दस क्वेश्चनों में से कोई भी क्वेश्चन पूछ ले तुम्हारे को सबको याद है। इसीलिए कहा जाता है सिक्के के दो पहलू होते हैं। अब वो पहलू तुम्हें देखने हैं, तुम नेगेटिव को पकड़ रहे हो या पॉजिटिव को पकड़ रहे हो, ठीक है। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर सर्वाधिक मात्रा में भूपर्पट्टी में पाए जाने वाला तत्व कौन सा है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यस बेटे क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा कि सर्वाधिक मात्रा में भूपर्पट्टी पर पाए जाने वाला तत्व कौन सा है, आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार ऑक्सीजन, ठीक है ना। ऑक्सीजन करेक्ट आंसर हो जाएगा, सभी बच्चे याद रखेगा ऑप्शन नंबर चार। नेक्स्ट आपसे पूछा गया सुपरसोनिक विमान किस मंडल को हानि पहुंचाता है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। सुपरसोनिक विमान किस मंडल को हानि पहुंचाता है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। यही वो कहते हैं ना, इसीलिए तो कहा जाता है कि यहाँ पर एक टीचर है, वो अपने क्या है, साम दाम दंड भेद सबका इस्तेमाल करता है, ठीक है ना। एक एजुकेशन के अंदर टीचर असली वही है जो अपना साम भी यूज करे, दाम भी यूज करे, दंड भी यूज करे, भेद भी यूज करे और अपने बच्चे को एक सही एजुकेशन दे, उसी को तो टीचर कहते हैं। आगे बात समझ में? क्वेश्चन पढ़ के तो कोई सुना दे, मैं आपको खड़ा कर दूंगी तो आप भी क्वेश्चन पढ़ के मेरे को सुना ही सकते हो, ठीक है। ये क्वेश्चन तो आप भी मुझे पढ़ के सुना दोगे, आप मे, मेरे से हो सकता है आप हिंदी बहुत अच्छी पढ़ सकते हो, मैं तो कहीं ना कहीं अटक भी जाती हूँ, ऐसा भी हो कि आप मेरे से बहुत अच्छी हिंदी बोल सकते हो। तो सिर्फ हिंदी बोल के बच्चों को सुनाना, उनके नाम बोल देने, ये आपकी एजुकेशन नहीं है। एजुकेशन वो है कि बच्चा फ्रस्ट्रेट भी ना हो और मजाक मजाक में वो दो घंटे तीन घंटे पढ़ ले और उसको पता भी ना चले। वो होता है असली टीचर और वो होता है उसके पढ़ाने का असली तरीका, ठीक है। आगे बात समझ में, अगले क्वेश्चन पर चलो। नेक्स्ट क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा कि भारतीय संविधान में एकल नागरिकता का प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया, आप फ्रेंड्स इसके बारे में बताएं। जिस प्रकार से हम जानते हैं कि भारत का कोई नागरिक यदि लगातार सात वर्ष तक क्या रहता है, भारत से बाहर रहता है, तो उसकी यहाँ पर क्या किया जाता है बेटा, नागरिकता को समाप्त कर देते हैं, ठीक है। और यदि आपका कोई विदेशी भारत के अंदर लगातार दस साल से रहने लग रहा है तो उसको क्या दे दी जाती है, भारत की नागरिकता दे दी जाती है। लेकिन भारत के अंदर चलती कौन सी है नागरिकता, एकल नागरिकता चलती है। अब वो किस देश, यहाँ पर बेटा किस देश से लिया गया, तो ब्रिटेन से लिया गया। कहां से लिया गया है, ब्रिटेन से लिया गया। सभी बच्चे याद रखिएगा। भाग दो में किसकी है, नागरिकता के बारे में बताया गया। ऑप्शन नंबर दो ब्रिटेन करेक्ट आंसर हो जाएगा, सभी बच्चे याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा, आपसे क्या पूछा गया है कि भारतीय संविधान की लोक सेवा आयोग का प्रावधान किस अनुच्छेद के तहत किया गया है। आपको बेटा इसके बारे में बताना है। सभी बच्चों ने यूपीएससी के बारे में सुन रखा है, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के बारे में सभी को पता है, ठीक है। आपका फ्रेंड्स ये जो, जो यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन है, इसका आयोग है, इसका प्रावधान हमारे संविधान के अंदर इंक्लूड है। और आपको फ्रेंड्स बताना है कि ये कौन से अनुच्छेद के तहत आता है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद नंबर तीन सौ पंद्रह के तहत। किसके तहत आता है? अनुच्छेद नंबर तीन सौ पंद्रह के तहत आता है। ऑप्शन नंबर आपका बेटा अनुच्छेद नंबर तीन सौ पंद्रह राइट आंसर हो जाएगा। बहिष्कृत भारत पत्रिका को किसने प्रारंभ किया, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। बहिष्कृत भारत पत्रिका को किसने प्रारंभ किया गया था, आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। आपका फ्रेंड्स बहिष्कृत भारत पत्रिका जिसको किसने, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने पारित किया था। जिस प्रकार से आप जानते हैं कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर हैं वो निम्न दल से बिलोंग करते थे, ठीक है, उन्हें पढ़ने नहीं दिया जाता था, उन्हें बैठने यहाँ पर क्या बराबर में लोगों के बैठने नहीं दिया जाता था। तो इस तरह से उन्होंने क्या कर रखा था, यहाँ पर एक तरह से भारत के अंदर अपने आप को बहिष्कृत माना हुआ था। लेकिन उन्होंने लगातार अपनी पढ़ाई की, अपनी एजुकेशन को बढ़ाने का काम किया और आज अपने देश का संविधान किसने लिखा है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने। तो ऑप्शन नंबर दो आपका राइट आंसर हो जाएगा कि बहिष्कृत भारत पत्रिका को किसने प्रारंभ किया।
ऑप्शन नंबर दो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा पारित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा, संविधान के किस भाग को भारत का मैग्ना कार्ट कहा जाता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। संविधान का कौन सा भाग है जिसे मैग्ना कार्ट के नाम से जाना जाता है? तो आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा भाग तीन है जिसे संविधान के का मैग्ना कार्ट कहा जाता है। आपका फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर तीन राइट आंसर हो जाएगा। महाद्वीपों का महाद्वीप किसे कहा जाता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। महाद्वीपों का महाद्वीप किसे कहा जाता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यस बेटे, ध्यान से क्वेश्चन का आंसर करें, क्या होगा इसका राइट आंसर? बहुत ही बेहतरीन गजब का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। जिस प्रकार से महादेवों का महादेव किसको कहा जाता है? यहाँ पर शिव शंकर को कहा जाता है। उसी प्रकार से यहाँ पर महाद्वीपों का महाद्वीप किसको कहा जाता है? एशिया महाद्वीप को कहा जाता है, क्योंकि सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? एशिया महाद्वीप है ना। सबसे बड़ा जो महाद्वीप है वो कौन सा है? एशिया महाद्वीप। आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। ऑरेंज नदी किस देश में बहती है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। ऑरेंज नदी किस देश में बहती है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, ऑरेंज नदी आपकी बेटा दक्षिण अफ्रीका के अंदर बहती है। ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा। हिंदी की क्लास होती है बेटे डेली आपकी शाम को पांच बजे, ठीक है ना, पांच बजे डेली रहती है आपकी बेटा हिंदी की क्लास, सभी बच्चे याद रखिएगा। इसके बाद में शाम को साढ़े सात बजे होती है आपके फ्रेंड्स यहाँ पर लूसेंट जीके की क्लास, साढ़े नौ बजे होती है बेटा रीजनिंग की क्लास। और इन तीनों क्लासेस का पर डे आपके पास नोटिफिकेशन है, यूट्यूब आपके पास पीले चावल भेजेगा, ठीक है ना। जिस प्रकार से आपके रिश्तेदारों के घर में कोई प्रोग्राम होता है तो आपको पीले चावल देके जाते हैं ना इन्विटेशन के, ऐसे इन तीनों का इन्विटेशन आपके पास यूट्यूब के द्वारा भेजा जाएगा। इस बात को याद रखिएगा। और क्लासेस के अंदर आप YSP live class search करके आएंगे, लेकिन इन तीनों क्लासेस का नोटिफिकेशन पर डे आपको मिलेगा यदि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हैं और बेल आइकन को जब दबाएं तो उसमें ऑल का बटन दबा लेते हैं, ठीक है। तो आपका बेटा सनबेल्ट अमेरिका में किस लिए प्रसिद्ध है? तो सभी बच्चे जानते हैं सनबेल्ट अमेरिका में कॉफी के लिए प्रसिद्ध है। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो कॉफी, ठीक है। नेक्स्ट बेटे आपसे क्या पूछा गया है कि कवि बिहारी किस राजा के दरबारी कवि थे? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। कवि बिहारी किस राजा के राज दरबारी कवि थे? आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, कवि बिहारी बेटा किस राजा के दरबारी कवि थे? सभी बच्चे याद रखेगा जयसिंह के। किसके थे? राजा जयसिंह के दरबारी कवि कौन थे? यहाँ पर बेटा कवि बिहारी थे। ऑप्शन नंबर दो राइट आंसर हो जाएगा, सभी बच्चे याद रखेगा। धूम्रपान किसे नुकसान पहुंचाता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। धूम्रपान किसे नुकसान पहुंचाता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यस बेटे ध्यान से क्वेश्चन का आंसर करें, क्या होगा इसका राइट आंसर? तो आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा धूम्रपान सबसे ज्यादा बेटा हमारे फेफड़ों को नुकसान पहुंचाता है। ऑप्शन नंबर आपका दो फेफड़ा करेक्ट आंसर हो जाएगा, सभी बच्चे याद रखिएगा। यहाँ पर फ्रेंड्स निमोनिया रोग है वो भी किसको प्रभावित करता है? निमोनिया रोग होता है वो भी बेटा यहाँ पर फेफड़ों को प्रभावित करता है। पीलिया रोग है वो भी किसे प्रभावित करता है? यकृत को प्रभावित करता है। किडनी को बेटा प्रभावित कौन करता है? नाइट्रोजन अपशिष्ट पदार्थ, ठीक है ना। नाइट्रोजन जनित यहाँ पर अपशिष्ट पदार्थ होते हैं। क्या होते हैं? नाइट्रोजन जनित अपशिष्ट पदार्थ होते हैं, यानी कि हमारी बेटा किडनी है वो क्या करती है, हमारे ब्लड को प्योरीफाई करने का काम करती है। लेकिन जब हमारे शरीर में नाइट्रोजन अपशिष्ट की मात्रा लगातार बढ़ती रहती है तो उसकी वजह से हमारी किडनी प्रॉपर ढंग से काम नहीं करती है, तो डायलिसिस प्रक्रम के द्वारा कृत्रिम रूप से हमारे ब्लड को साफ करने का काम किया जाता है। तो आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, फेफड़े। सीताबेग गुफाएं किस राज्य में स्थित है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जी हाँ दोस्तों, क्वेश्चन पर ध्यान कीजिएगा, क्या होगा इसका राइट आंसर कि सीताबेग गुफाएं, हाँ जब ड्रिंकिंग करेंगे तो आपकी किडनी खराब, लीवर खराब, और यदि हम लोग स्मोकिंग करेंगे तो फेफड़े खराब, ठीक है। तो यहाँ पर बेटा वही बात है, नशा करना है तो किसका करो, मेहनत का करो। अरे नशा करना है तो नशा करना है तो करो भी किसका, मेहनत का करो, ताकि रोग लगे तो भी सफलता का लगे, ठीक है ना। यदि आप लोग यहाँ पर धूम्रपान का नशा करते हो तो कहीं कैंसर बनेगी, कहीं आप लोगों को सांस की प्रॉब्लम होगी, कहीं आपके फेफड़े खराब होंगे, धूम्रपान से ये होगा। यदि हम लोग क्या लिक्विड यहाँ पर लिक्योर का प्रयोग करते हैं, शराब पीते हैं, तो कहीं लीवर खराब, कहीं किडनी खराब, तो इससे अच्छा नशे की करना है तो मेहनत का कर लो ना, ताकि सफलता एक दिन तुम्हारी शोर मचा दे। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक छत्तीसगढ़। सीताबेग गुफाएं कहां पर है? छत्तीसगढ़ के अंदर स्थित है। ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपसे बेटा क्या पूछा गया है, पहिए में बॉल बेयरिंग का क्या अर्थ है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। पहिए के अंदर जो बॉल बेयरिंग होती है उसका उपयोग किसके लिए किया जाता है? आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा कि गतिज घर्षण को बेटा किसमें कर, का, क्या करना कि गतिज घर्षण को घूर्णन घर्षण में परिवर्तित करने के लिए पहिए में बॉल बेयरिंग। आपने देखा होगा ना, कोई पहिया होता है उसके अंदर गोल गोल नट से यहाँ पर क्या जो बॉल होती है वो डली होती है, और वो क्या करने के लिए डली होती है कि गतिज जो घर्षण है ना उसको किसमें कन्वर्ट करने के लिए, घूर्णन घर्षण के अंदर कन्वर्ट करने के लिए। आपका फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर दो राइट आंसर हो जाएगा। दरवाजे को आसानी से खोलने के लिए हैंडल को कहां लगाना चाहिए? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जैसे आप लोग बेटा दरवाजा है, उस दरवाजे को हम लोगों ने लगा दिया, ठीक है, ये दरवाजा है, इस दरवाजे को हमें कहां पर लगाना चाहिए ताकि ये आसानी से बंद हो जाए और आसानी से खुल जाए? तो आपका फ्रेंड्स यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, हिंज के विपरीत बेटा मध्य बिंदु से दूर, ठीक है ना, मिडल बिंदु से तो दूर होना चाहिए और हिंज के क्या होना चाहिए, विपरीत होना चाहिए। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। नेक्स्ट बेटा आपसे क्या क्वेश्चन पूछा गया है, संविधान का कौन सा अनुच्छेद धन विधेयक से संबंधित है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। संविधान का कौन सा अनुच्छेद है जो आपका धन विधेयक से रिलेट करता है? तो अनुच्छेद नंबर 110 है जिसके अंदर धन विधेयक के बारे में बताया गया है। ऑप्शन नंबर दो राइट आंसर हो जाएगा, सभी बच्चे याद रखिएगा। लाई जनजाति का निवास क्षेत्र कहाँ है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। लाई जनजाति का निवास क्षेत्र कहाँ है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, लाई जनजाति म्यांमार के अंदर पाई जाती है। सभी बच्चे याद रखेंगे ऑप्शन नंबर दो। नेक्स्ट आपसे पूछा विश्व का सबसे पुराना खाद्यान्न कौन सा है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। विश्व का सबसे पुराना खाद्यान्न कौन सा है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। सभी बच्चे ध्यान से क्वेश्चन का आंसर करें और याद रखेंगे प्रतिदिन शाम को साढ़े सात बजे रहेगी आपके फ्रेंड्स यहाँ पर क्या Gk की क्लास, सुबह साढ़े छह बजे रहेगी आपकी फ्रेंड्स यहाँ पर Gk की क्लास, दोपहर में दो बजे रहेगी आपके बेटा Gk की क्लास। तो जो भी बच्चे आज सेशन में पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। और यहाँ पर विश्व का सबसे पुराना खाद्यान्न कौन सा है आपका बेटा जो, जिसको हम किसके नाम से भी जानते हैं, यव, ठीक है ना। आपसे कई बार पूछा, क्वेश्चन पूछा जाता है कि यव किसका प्राचीन नाम है, तो जो का प्राचीन नाम होता है यव, और व्रीहि किसका प्राचीन नाम होता है यहाँ पर बेटा चावल का, ठीक है ना। व्रीहि किसका प्राचीन नाम होता है, चावल का प्राचीन नाम होता है। ऑप्शन नंबर दो राइट आंसर हो जाएगा। सामवेद के गाने वाले विशेषज्ञों को क्या कहा जाता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जिस प्रकार से आप जानते हैं कि सामवेद में क्या आते हैं बेटा, शास्त्रीय संगीत आते हैं। सामवेद के अंदर क्या आते हैं, शास्त्रीय संगीत आते हैं। अब जो ये सामवेद के गायता है, जिनके द्वारा इनको गाया जाता है, उनको हम क्या कहते हैं, तो आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक उदारता। क्या कहते हैं, उद्राता कहते हैं। आपका फ्रेंड्स उद्राता करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। यहाँ पर क्या, ताडोब बाघ आरक्षित क्षेत्र किस राज्य में स्थित है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। ताडोब बाघ आरक्षित क्षेत्र किस राज्य में स्थित है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो ऑप्शन नंबर तीन महाराष्ट्र के अंदर क्या है बेटा, ताडोब बाघ आरक्षित क्षेत्र स्थित है। ऑप्शन नंबर तीन राइट आंसर हो जाएगा, सभी बच्चे याद रखेगा। ब्राह्मी लिपि की को किसने स्पष्ट किया? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। ब्राह्मी लिपि को किसने स्पष्ट किया? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यानी कि जिस प्रकार से आप जानते हैं अशोक के शिलालेख है वो ब्राह्मी लिपि में लिखे हुए हैं। अब उन ब्राह्मी लिपि में उसने लिखा क्या है इसके बारे में सबसे पहले किसके द्वारा बताया गया, तो लिखेगा ऑप्शन नंबर एक जेम्स प्रिंसेप के द्वारा बेटा ब्राह्मी लिपि में लिखे हुए अशोक के शिलालेखों को सबसे पहले पढ़ा गया था अठारह सौ यहाँ पर सैंतीस ईस्वी में। आपका बेटा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। पंचायत स्तर पर राज्य सरकार का प्रतिनिधित्व कौन करता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। पंचायत स्तर पर राज्य सरकार का प्रतिनिधित्व कौन करता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो पंचायत स्तर पर राज्य सरकार का प्रतिनिधित्व करता है ग्राम सेवक यानी कि सरपंच, ठीक है ना। ग्राम सेवक करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो पंचायत स्तर पर राज्य सरकार का प्रतिनिधित्व करता है, आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। नेक्स्ट आपसे पूछा बेटा मानवाधिकार दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। मानवाधिकार दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जो भी बच्चे आज सेशन में पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि फ्रेंड्स आपके पास सभी क्लासेस का नोटिफिकेशन वक्त पर पहुंच जाए। आप सभी बच्चे याद रखेंगे प्रतिदिन सुबह साढ़े छह बजे रहेगी आपकी बेटा Gk की क्लास, दोपहर में दो बजे रहेगी आपके फ्रेंड्स यहाँ पर Gk की क्लास, शाम को पांच बजे रहेगी आपकी बेटा हिंदी की क्लास, और शाम को साढ़े सात बजे रहेगी आपकी लूशन जी की क्लास। तो जो भी बच्चे आज सेशन में पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि फ्रेंड्स आपके पास सभी क्लासेस का नोटिफिकेशन पहुंच जाए। दस दिसंबर को मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है, दो दिसंबर को आपका बेटा कंप्यूटर डे, ठीक है ना, कंप्यूटर शिक्षा जो डे है आपका बेटा कंप्यूटर डे के रूप में आपका किसको बनाया जाता है, यहाँ पर दो दिसंबर को बनाया जाता है। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर आठ अक्टूबर को फटाफट से बताओ क्या बनाते हैं, आठ अक्टूबर को क्या बनाते हैं, फटाफट से आंसर करेंगे सभी बच्चे। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, दस दिसंबर। निकोटीन का मुख्य स्रोत क्या है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। निकोटीन का मुख्य स्रोत क्या है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। सभी बच्चे ध्यान से क्वेश्चन का आंसर करें, क्या होगा इसका राइट आंसर कि निकोटीन का मुख्य स्रोत क्या है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। आपका बेटा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, तमाकू। तमाकू के अंदर क्या पाया जाता है, निकोटीन पाया जाता है। इसके बाद में आपका बेटा कॉफी के अंदर क्या पाया जाता है, कैफीन, ठीक है ना, कॉफी के अंदर क्या पाया जाता है, कैफीन पाया जाता है। और चाय के अंदर क्या पाया जाता है, थीन पाया जाता है। तो आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, तमाकू। सभी बच्चे याद रखेगा। नेक्स्ट आपसे पूछा मोहम्मद गजनवी के साथ भारत आने वाला इतिहासकार कौन था, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। मोहम्मद गजनवी के साथ है भारत आने वाला इतिहासकार कौन था, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। सभी बच्चे अच्छा, भाई तुम्हारे सर थे ये कह रहे हैं। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक अलबरूनी। आपका बेटा व्हाट्सएप नंबर रहेगा nine five one eight one five one four one four, मेरा व्हाट्सएप नंबर है। सभी बच्चे अपना नंबर व्हाट्सएप में ऐड करवा लेंगे। अब तुम्हारे सर से पूछना चाहिए कि सर आप इतिहासकार बन के तो आए, क्यों फालतू में इतना लंबा चौड़ा इतिहास पर लिखा, हम लोगों को ये और याद करना पड़ रहा है, है ना। यदि तुम्हारे सर आए थे तो अब तुम्हारे सर से ये बात पूछनी चाहिए, सर ऐसे ही हमारे ऊपर इतना बड़ा आप लोगों ने क्या अत्याचार क्यों किया। YSP live class सर्च करके आप बेटा live class में आ जाएं करें, ठीक है ना। आप लोग हमारी क्लासेस को YSP live class सर्च कर लेंगे, क्लास में पहुंच जाएंगे। इसके साथ ही आप फ्रेंड्स यहाँ पर YSP live class ही अपनी एप्लीकेशन का नाम है, तो इस पर आप बेटा फटाफट से अपना क्या है इनरोलमेंट भी कर लीजिएगा, ठीक है। इसके साथ ही आपकी बेटा Gk की क्लास डेली होती है शाम को साढ़े सात बजे, सुबह आपकी Gk की क्लास होती है साढ़े छह बजे और दोपहर में आपकी Gk की क्लास होती है दो बजे, ठीक है ना। दोपहर में आपकी Gk की क्लास होती है दो बजे, सभी बच्चे याद रखिएगा। इसके साथ ही रीजनिंग की आपके बेटा दो क्लासेस होती हैं, एक होती है शाम को आपकी बेटा साढ़े नौ बजे और एक क्लास रहेगी आपकी यहाँ पर दोपहर में सुबह आपकी ग्यारह बजे, ठीक है ना। सुबह कितने बजे होगी, ग्यारह बजे, सभी बच्चे याद रखिएगा। आपकी फ्रेंड्स हिंदी की क्लास प्रतिदिन रहेगी शाम को पांच बजे, हिंदी की क्लास पाँच बजे रहेगी, सभी बच्चे याद रखेगा। और करंट अफेयर की क्लास आपकी डेली रहेगी शाम को चार बजकर, सुबह चार बजकर पैंतालीस। तो जो भी बच्चे आज सेशन में पहली बार आए, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले, ताकि फ्रेंड्स आपके पास सभी क्लासेस का नोटिफिकेशन वक्त पर पहुंच जाए, आपका फ्रेंड्स को भी नोटिफिकेशन मिस ना हो। सुबह से शाम तक की सभी क्लासेस आपके हर एक कॉम्पिटिशन एग्जाम के लिए जरूरी है। जिन प्यारे साथियों ने लाइक काउंट को लाइक कर दिया, उनका भाई बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। जो कंजूस इंसान हमारे बच्चे में भाई फटाफट से लाइक काउंट को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे। और इसके साथ ही आप लोग बेटा यहाँ पर प्रतिदिन दोपहर में दो बजे Gk की क्लास के लिए, शाम को पांच बजे सभी बच्चे हिंदी की क्लास के लिए तैयार रहेंगे। कोई भी बच्चा क्लास को मिस ना करें।